Hi friends, welcome back to Study of World. This is Bibhas. So आज हम कंप्लीट टेंस डिस्कस करेंगे, present tense, past tense and future tense with example, structure and कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे किसी भी सेंटेंस को कि यह सेंटेंस किस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग प्रेजेंट, पास्ट या फ्यूचर के किस टाइप के अकॉर्डिंग हम इसको ट्रांसलेट करेंगे। ईच एंड एवरीथिंग एग्जाम्पल के साथ हम कवर करेंगे, राइट। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आइडेंटिफिकेशन, दैट मीन्स कैसे पहचानेंगे, स्ट्रक्चर क्या होगा, each and everything zero level से हम कवर करने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपका ओवरऑल इंग्लिश ग्रूमिंग हो सके, grammar wise, translation wise, vocabularies wise and spoken wise. Overall English grooming live session होता है, 8 से 10 आप ज्वाइन कर सकते हैं for grooming session, right. So let's start it. So tense, tense क्या होता है? टेंस एक टाइम है, एक समय है, एक काल है और इसको जो है तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। प्रेजेंट टेंस दैट मीन्स वर्तमान काल, ऐसी घटनाएँ, ऐसा क्रिया, ऐसा वर्क, ऐसा एक्टिविटी जो करंट में हो रहा है, जो जो अभी हम कर रहे हैं। जैसे मैं अभी ये सेशन रिकॉर्ड कर रहा हूँ या ये जो है टेंस आपको यू नो प्रेजेंट कर रहा हूँ, आपको समझा रहा हूँ, राइट। तो ये काम प्रेजेंट में हो रहा है, दैट मीन्स ये प्रेजेंट टेंस है, right. So next one past tense, ऐसा एक्टिविटी, ऐसा वर्क, ऐसा लाइक यू नो कार्य जो कि पास्ट में हो चुका है, राइट, uh, और उसका प्रेजेंट से कोई लेना देना नहीं है, तो उसको हम क्या कहेंगे, past tense, राइट। नेक्स्ट है future tense. Future tense ऐसा एक्टिविटी, ऐसा वर्क, ऐसा कार्य, ऐसा क्रिया जो फ्यूचर में होने वाला है, राइट। तो ऐसे जो है एक्टिविटी, ऐसे वर्क, ऐसे एग्जीक्यूशन वाले सेंटेंस को हम किस में रखेंगे, future tense में रखेंगे, जिसको हम हिंदी में भविष्य काल कहते हैं, भविष्य काल, राइट। सो अब इन तीनों के चार चार टाइप्स होते हैं। प्रेजेंट टेंस के चार टाइप्स होते हैं, पास्ट टेंस के चार टाइप होते हैं और future tense के चार टाइप होते हैं। तो देखते हैं, पहले हम प्रेजेंट टेंस को देखेंगे। प्रेजेंट टेंस वर्तमान काल, ओके। सो प्रेजेंट टेंस के चार टाइप होते हैं। पहला जो है सिंपल प्रेजेंट टेंस या हम कहते हैं present indefinite tense. Simple present tense भी कह सकते हो आप, प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस भी कह सकते हो। दूसरा टाइप है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस या प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस। आप प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस भी कह सकते हैं, प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस भी कह सकते हैं। दूसरा, तीसरा है present perfect tense. Okay, and चौथा जो है present perfect continuous tense, right. तो ये Present tense के चार टाइप्स हो गए। तो इसी तरह Past tense के भी चार टाइप इसी तरह के होते हैं और Future tense के भी इसी तरह चार टाइप होते हैं, बट सभी का स्ट्रक्चर अलग-अलग होता है Present, Past एंड Future के अकॉर्डिंग। ओके, सो नेक्स्ट अब हम देखेंगे simple present tense. Simple present tense को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, कैसे पहचानेंगे कि कोई भी सेंटेंस सिंपल Present tense में है। अगर वह सिंपल Present tense में है तो हम उसको कैसे ट्रांसलेट करेंगे, राइट। तो ये दोनों चीज़ हम समझेंगे। सो यहाँ पे देखिए, अगर किसी भी वाक्य के अंत में, अ, ता है, ते है, ती है, ते हो या ती हो या ता है लगा हुआ है या है वहां पे दिख रहा है, तो इसका मतलब है कि वह सेंटेंस जो है, वह वाक्य जो है सिंपल Present tense में है, राइट। तो इसका ट्रांसलेशन जो है सिंपल Present tense का जो स्ट्रक्चर है, जो फार्मूला है, उसके अकॉर्डिंग ही हम ट्रांसलेट करेंगे। जैसे इसमें हम एग्जाम्पल भी देखेंगे, पहले स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो स्ट्रक्चर क्या है, पहले हम एस फॉर सब्जेक्ट, राइट, पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर वर्ब का फॉर्म, राइट। वर्ब के फॉर्म में जब लाइव क्लास लेता हूँ तो एक्चुअली कॉम्बो क्लास होता है लाइव में, और वहाँ पे डेली यूजेज इंग्लिश के सेंटेंसेस स्पोकन से रिलेटेड होता है, grammar, translation, vocabulary. Vocabulary section में वर्ब के फॉर्म में आपको मेमोराइज करवाता हूँ, याद करवाता हूँ। वर्ब के first form, second form, third form, fourth and fifth, ये पांचों जो वर्ब के फॉर्म हैं इसको मैं याद करवाता हूँ, और ये याद करना बहुत ही जरूरी है अगर आपका english grammar and translation correct आप जो है लिखना चाहते हो। सो, यहाँ पे क्या है स्ट्रक्चर सिंपल Present tense का, पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर वर्ब वन और टू, वन और फाइव, तो हम कब वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे और कब वर्ब का फिफ्थ फॉर्म लिखेंगे, राइट। वर्ब का पहला फॉर्म और पांचवा फॉर्म कब लिखेंगे, क्योंकि दोनों में से कोई एक ही होगा। एंड देन फिर यहाँ पे आप rest of sentence that means object लिखेंगे। जैसे राम आम खाता है, तो राम क्या हो गया, जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल लें, राम आम खाता है, राइट। सो राम यहाँ पे क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, कर्ता हो गया हिंदी में, और आम क्या हो गया, खाना हो गया, वर्ब, राइट, क्रिया, ठीक है। अब खाने का असर जिस पे पड़ता है, क्रिया की जो इफेक्ट, जो वर्ब एक्टिविटी जो है उसका इफेक्ट अगर किसी पे पड़ता है तो उसे हम ऑब्जेक्ट करते हैं। तो खाने, खाने का जो काम है वो किस पे इफेक्ट पड़ रहा है, आम पे, तो आम क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। तो अब यहाँ पे डिसाइड करना है कि वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगेगा या फिफ्थ फॉर्म लगेगा, तो ये चैलेंजिंग होता है, ठीक है। तो इसी को आइडेंटिफाई करना है, तो ये भी हम आपको बताते हैं कब फर्स्ट फॉर्म कब फिफ्थ फॉर्म। तो यहाँ पे देखिए राम इट्स ए मैंगो, तो यहाँ पे वर्ब का पांचवा फॉर्म लगा, Ram it's a mango, Ram एक आम खाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे आइडेंटिफाई करना है कि ता है, यहाँ पे देखिए क्या है, ता है। अगर ता है लगा है तो सिंपल Present tense है। ती हो, ते हैं, ती है, ते हैं, ता हूँ, तो ये जो है इनमें से कोई एक अगर सेंटेंस के लास्ट में इस तरह दिखाई दे तो वह सिंपल Present tense के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट होगा। ओके, जैसा कि यहाँ पे आपने एग्जाम्पल देखा, राम आम खाता है, राम पहले सब्जेक्ट आया, राइट, देन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या फिफ्थ फॉर्म। अब दोनों में से कौन सा फॉर्म लगेगा वो डिसाइड करेंगे हम। तो कैसे डिसाइड करेंगे वो भी देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए वर्ब का फिफ्थ फॉर्म लगा, पांचवा वर्ब का फॉर्म लगा, and then a mango. Okay, Ram एक आम खाता है। सो, अब यहाँ पे आप देखेंगे कब वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज होगा, कब वर्ब का पांचवा फॉर्म यूज होगा। सो, यहाँ पे देखिए जब हम पर्सन पढ़ते हैं, एक्चुअली हमने सारा grammar सेक जो है सेक्शन कंप्लीट किया हुआ है, तो पर्सन में मैंने पढ़ा है। तो फर्स्ट पर्सन में आता है आई और वी, सेकेंड पर्सन में आता है you and you, right. Singular plural दोनों फॉर्म में यू ही होता है। ये आई हो गया सिंगुलर एंड वी हो गया प्लूरल। उसी तरह यू यहाँ पे सिंगुलर, यहाँ पे यू प्लूरल। आप और आप लोग दोनों का इंग्लिश यू ही होता है। थर्ड पर्सन जिसमें कि ही, सी, इट या कोई भी पर्सन या व्यक्ति अगर इंडिविजुअल है, एक वस्तु या व्यक्ति का बोध होता है, तो वहां पे हम क्या यूज करते हैं, singular form third person, right. तो सिंगुलर नंबर में आता है, थर्ड पर्सन में यूज होता है। ओके, सो अगर एक से ज्यादा वस्तु या व्यक्ति है तो वहां पे क्या होगा, प्लूरल फॉर्म थर्ड पर्सन का, राइट। थर्ड पर्सन में ही, सी, इट और कोई भी नाम या वस्तु सिंगुलर रहेगा, एक रहेगा तो सिंगुलर एंड एक से ज्यादा रहेगा तो प्लूरल। तो ये पर्सन है। तो यहाँ पे आप देखेंगे इन पांचों छह पार्ट है यहाँ पे, तीन इसके तीन इसके, तो छह में से थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के अगर रहेगा सब्जेक्ट, राइट, अगर सब्जेक्ट में थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर रहेगा तो वहां पे हम वर्ब का पांचवा फॉर्म यूज करेंगे। और कोई भी रहेगा जैसे कि इसमें first person, second person and third person का प्लूरल फॉर्म, अगर कोई रहेगा इसके अलावा तो वहां पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे, राइट। ही, सी, इट या कोई भी वस्तु या व्यक्ति एक का बोध कराता है तो वहां पे वर्ब का पांचवा फॉर्म यूज करेंगे, रेस्ट ऑफ के साथ, सभी के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे। ओके, सो अब हम एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे वह स्कूल जाती है, वह स्कूल जाती है, तो वह स्कूल जाती है, दैट मीन्स यहाँ ऐसा प्रतीत हो रहा है, ऐसा फील हो रहा है कि कोई लड़की है जो स्कूल जाती है, राइट। तो वह यहाँ पे क्या होगा, वह का इंग्लिश सी होगा, ठीक है। तो जाती है, ती है, दैट मीन्स यह सिंपल Present tense का क्वेश्चन है या सिंपल Present tense का सेंटेंस है। तो इसका ट्रांसलेशन जो है सिंपल Present tense का जो स्ट्रक्चर है, सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या पांचवा फॉर्म लिखेंगे, देन फिर ऑब्जेक्ट लिखेंगे। तो इस तरह ट्रांसलेशन इसका होगा। अब वर्ब का पांचवा फॉर्म होगा या फिर पहला फॉर्म होगा, ये डिसाइड करना है। तो यहाँ पे देखिए वह है, तो वह लड़की के लिए है, तो दैट मीन्स एक लड़की की बात हो रही है यहाँ पे, और ये थर्ड पर्सन में वह आता है, ही सी इट क्या है, थर्ड पर्सन में, और उसमें भी ये सिंगुलर नंबर में है। तो सिंगुलर नंबर थर्ड पर्सन के साथ वर्ब का पांचवा फॉर्म यूज होता है। सो यहाँ पे जाना है, राइट, वर्ब क्या है, जाना। तो जाना का मूल फॉर्म क्या होता है, मेन वर्ब जो होता है वो क्या होता है, गो। गो मतलब जाना, go, went, gone, going and goes. तो गोज होता है वर्ब का पांचवा फॉर्म। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी गोज टू स्कूल, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, सी गोज टू स्कूल, तो वह जाती है स्कूल, ठीक है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट, फिर वर्ब का पांचवा form and then preposition to and school. Okay, so हमने प्रीपोजिशन भी पूरा पढ़ाया हुआ है, आप लाइव सेशन अटेंड करेंगे तो आपको वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। 72 अप्रॉक्स 72 लाइव क्लास हो चुका है, तो आप वहाँ पे ज़रूर देखिएगा। सो यहाँ पे देखिए ये हो गया। एंड दूसरा अगर आप देखें, राम एंड श्याम, राम और श्याम खेलते हैं, तो यहाँ पे ते हैं, ठीक है, दैट मीन्स ये सिंपल Present tense के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट होगा। तो राम एंड श्याम, तो यहाँ पे बोलेंगे राम है, तो राम जो है एक, एक पर्सन का बोध कराता है, बट इस सेंटेंस में राम और श्याम है, तो कर्ता दो है यहाँ पे, तो कर्ता जो है, जो सब्जेक्ट है वो दो है, तो दैट मीन्स ये प्लुरल फॉर्म में आया, तो इसलिए यहाँ पे वर्ब का पहला फॉर्म होगा, ना कि पांचवा फॉर्म होगा। ओके, सो यहाँ पे वर्ब का कौन सा फॉर्म होगा, फर्स्ट फॉर्म होगा। तो यहाँ पे देखिए क्या है, Ram and Shyam play, right, खेलना का क्या होता है, प्ले, राइट। अगर यहाँ पे वर्ब का, राइट, एक या राम रहता या श्याम रहता, सिंगुलर नंबर रहता, तो वर्ब का पांचवा फॉर्म लगता है यहाँ पे, बट वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही लगा। नेक्स्ट देखते हैं, वे लोग गाना गाते हैं, वे लोग गाना गाते हैं, तो दैट मीन्स एक से ज़्यादा लोग हैं, तो यहाँ पे भी वर्ब का पहला फॉर्म ही लगेगा, पांचवा फॉर्म नहीं लगेगा, क्योंकि ये थर्ड पर्सन में तो है वे लोग, बट इसका क्या है, ये प्लुरल फॉर्म में है। तो इसको कैसे करेंगे, दे एंड गाना का sing a sing a song, right, they sing a song. Okay, so next, लड़के किताब किताब पढ़ते हैं, तो लड़के दैट मीन्स एक से ज़्यादा लड़के हैं, तो ये थर्ड पर्सन में तो है लड़के, कोई भी वस्तु या व्यक्ति या राइट एक है तो फिर सिंगुलर रहेगा और एक से ज़्यादा है दैट मीन्स प्लूरल है। तो थर्ड पर्सन में तो है ये, बट ये प्लूरल फॉर्म में है लड़के, तो लड़के किताब पढ़ते हैं, तो यहाँ भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज होगा। जैसे दे बॉय, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे क्या आएगा, दे द बॉय, यहाँ पे बॉय नहीं, the boy books, boys read books, right. तो यहाँ पे वाई एडिशनल लग गया है, एक्चुअली द बॉय होगा, right, the boy read books. तो यहाँ पे रीड का जो है फर्स्ट फॉर्म ही लगा, पांचवा फॉर्म नहीं लगा, क्योंकि ये क्या है, ये है प्लूरल फॉर्म। ओके, सो अब हम देखते हैं सिंपल Present tense का निगेटिव, राइट। ये था लाइक अफर्मेटिव जो है सेंटेंस। अब हम निगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर देखेंगे। तो निगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है, सब्जेक्ट होगा एंड देन फिर यहाँ पे डू और डज लगेगा, ठीक है। जैसे वहाँ पे क्या था अफर्मेटिव में वी वन और वी फाइव दोनों में से कोई एक लगेगा। तो यहाँ पे क्या है, निगेटिव सेंटेंस जैसे आएगा तो उसमें क्या होता है, सब्जेक्ट के बाद डू या डज लगता है एंड देन सब्जेक्ट के तुरंत बाद, राइट, डू या डज लगाएँगे, फिर नॉट लगाएँगे, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाएँगे। जैसे डू डज लग गया, यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा, देन फिर वर्ब के फॉर्म की चिंता करने की बात यहाँ नहीं है, राइट, और हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही लगेगा एंड देन फिर रेस्ट ऑफ सेंटेंस। जैसे कब लगेगा डू, कब लगेगा डज, तो सेम केस है, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ डज लगेगा, बाकी सभी के साथ डू लगेगा। जैसे I do not eat, we don't eat, you don't eat. यहाँ पे देखिए do do do, you do don't eat, right, they don't eat. Okay, so यहाँ पे देखिए थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ क्या है, ही सी इट या कोई भी वस्तु रहेगा या एक का बोध कराएगा वस्तु व्यक्ति, तो उसके साथ डज लगेगा। जैसे राम डज नॉट ईट, यहाँ पे देखिए Ram does not eat, they don't eat, right, you don't eat, we don't eat, I don't eat. So सिर्फ जो है थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ डज लगेगा, बाकी सभी के साथ डू लगेगा। तो यहाँ पे सब्जेक्ट डज नॉट, यहाँ पे जो भी रहेगा, जैसे यहाँ पे आई डोंट ईट, तो यहाँ पे I don't don't eat. Okay, so example देखते हैं। मैं आम नहीं खाता हूँ, राइट, मैं आम नहीं खाता हूँ। सबसे पहले इसका ट्रांसलेशन देखेंगे, यहाँ पे खाता हूँ that means simple present tense में है और ये निगेटिव सेंटेंस है, तो इसको क्या होगा, मैं आम नहीं खाता हूँ, तो मैं, सो आई, उसके बाद ये थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में है तो आई के साथ डू लगेगा या डज लगेगा, क्योंकि यहाँ निगेटिव है तो डू डज लगाना होगा, तो यहाँ पे डू लगेगा एंड देन फिर नॉट लगेगा तुरंत बाद, तो आई डू नॉट, उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगेगा ईट, a mango. Okay, so यहाँ पे देखिए I do not eat a mango. So दूसरा देखिए राम स्कूल नहीं जाता है, राम स्कूल नहीं जाता है तो राम क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, तो राम डू नॉट होगा या डज नॉट होगा, तो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है तो सिंगुलर नंबर के साथ क्या होगा, डज नॉट। तो Ram does not go to school. देखिए Ram does not go to school. Next, so Sita और गीता गीत नहीं गाती है, तो यहाँ पे देखिए सीता एंड गीता एक से जो सब्जेक्ट है यहाँ पे जो करता है एक से ज़्यादा है, प्लूरल फॉर्म में है, तो यहाँ पे डज नहीं लगेगा, राइट, यहाँ पे डू लगेगा क्योंकि ये सीता गीता मिलके दो हो गए हैं, प्लूरल हो गए हैं। तो Sita and Geeta don't, right, यहाँ Sita and Geeta do not sing a song. Okay, so verb का फर्स्ट फॉर्म हमेशा याद रखिए लगेगा, राइट, जब निगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंस आ जाएंगे। देन लड़कियां फुटबॉल नहीं खेलती हैं, तो लड़कियां दैट मीन्स एक से ज़्यादा लड़की का बोध हो रहा है, दैट मीन्स ये प्लूरल फॉर्म में है, तो यहाँ पे डज नहीं लगेगा, क्या लगेगा, डू लगेगा। तो the girls do not play football. Okay, so next देखते हैं यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे क्या है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस, इंट्रोगेटिव निगेटिव एक साथ रखा है, तो जैसे इंट्रोगेटिव सेंटेंस रहेगा तो उसका स्टार्टिंग ही डू डज से होगा, डू लगाएंगे या डज लगाएंगे, तो ये कब लगाएंगे डू और कब लगाएंगे डज, ये हमने आपको बताया। तो जब थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर रहेगा तो उसके साथ डज लगेगा, बाकी सभी के साथ क्या लगेगा, डू लगेगा। ओके, सो डू और डज प्लस सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट, फिर वर्ब का first form and then rest of sentence. Okay, so देखते हैं एग्जाम्पल में कुछ। सो, यहाँ पे देखिए, क्या मैं झूठ बोलता हूँ, ता हूँ है तो that means simple present tense का सेंटेंस है। इसके बाद यहाँ पे क्या है, निगेट, निगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, क्या मैं झूठ बोलता हूँ, राइट। सो इंट्रोगेटिव सेंटेंस है तो पहले हम क्या इसमें यूज करेंगे, डू और डज। तो डू और डज, यहाँ पे डू लगेगा या डज लगेगा, तो यहाँ पे मैं है, तो मैं मतलब आई, आई इसका इंग्लिश होता है, तो I third first person singular number है, उसके साथ क्या लगेगा, डू। तो यहाँ पे क्या होगा, डू आई, राइट, क्या होगा, do I tell a lie, right. So do I tell a lie, right. So यहाँ पे अब नेक्स्ट देखें, क्या राम स्कूल जाता है, तो फिर से यहाँ पे क्या लगेगा, डू या डज, तो राम है तो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, तो डज, डज के डज, उसके बाद सब्जेक्ट तुरंत आ जाएगा, तो राम आ जाएगा, डज राम, अब वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगेगा, राइट। यहाँ पे बोलना क्या है, वर्ब है, तो बोलना का फर्स्ट फॉर्म टेल हो जाएगा, राइट। सो उसी तरह यहाँ पे जाना का फर्स्ट फॉर्म गो हो जाएगा, तो does Ram go to school, right, does Ram go to school. So next one is, क्या वे लोग तुम्हें नहीं जानते हैं, क्या वे लोग तुम्हें नहीं जानते हैं, राइट। यहाँ पे जानते हैं, इधर typing error, sorry for that. So क्या वे लोग तुम्हें नहीं जानते हैं। सो यहाँ पे देखिए क्या है, थर्ड पर्सन तो है बट ये प्लूरल फॉर्म में है, तो प्लूरल फॉर्म में क्या लगेगा, यहाँ पे डज लगेगा। क्या लगेगा, डज। ओके, सो यहाँ पे does they not know you, right. Verb जानना मतलब वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगेगा, राइट। सो यहाँ पे does, do they not know you, right. क्या वे लोग तुम्हें नहीं जानते, do they not know you. So next one, क्या कुत्ते रात में नहीं भौंकते हैं, तो ये भी क्या है, प्लूरल फॉर्म में, तो यहाँ पे क्या लगेगा, do. Do dogs not bark at night, do dogs not bark at night. So next one, अब यहाँ पे देखिए क्या है, W H question and negative sentence. Okay, so यहाँ पे डब्ल्यू एच क्वेश्चन क्या होता है, जो कि इंट्रोगेटिव वर्ड होते हैं, जिसमें कि कब, कैसे, क्यों, कहाँ, वहाँ, इस तरह के जो वर्ड हैं ये डब्ल्यू एच वर्ड कहलाते हैं, जैसे कि why, what, how, when, where, right. So यहाँ पे कुछ हम एग्जाम्पल देखेंगे, देखेंगे तो आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। एंड जैसे ही डब्ल्यू एच वर्ड आएगा उसके तुरंत बाद डू और डज लगेगा, राइट। तो डज सिर्फ थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ लगेगा, बाकी सभी के साथ एज यूजुअल डू लगेगा, राइट। एंड देन फिर सब्जेक्ट आएगा, डब्ल्यू एच वर्ड, फिर डू या डज, एंड देन सब्जेक्ट, देन फिर नॉट, फिर वर्ब का first form and then rest of sentence. Okay, so कुछ एग्जाम्पल देखते हैं यहाँ पे। सीता क्या नहीं करती है, तो यहाँ पे देखिए एक होता है इंट्रोगेटिव सेंटेंस, एक होता है डब्ल्यू एच क्वेश्चन, मतलब जो अभी आपको मैंने बताया ये वाले, राइट। यहाँ क्या है, डब्ल्यू एच क्वेश्चन, तो वाई, व्हाट, इस तरह के, राइट। एक होता है इंट्रोगेटिव सेंटेंस। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में क्या मैं झूठ बोलता हूँ, तो interrogative and W H question में क्या डिफरेंस है, कैसे आप आइडेंटिफाई करेंगे। सो यहाँ पे देखिए क्या है, सीता क्या नहीं करती है, तो यहाँ पे क्या है, डब्ल्यू एच वर्ड जो है वो सेंटेंस के बीच में है, क्या, कब, कैसे, क्यों, राइट, कहाँ, राइट। तो ये अगर इंट्रोगेटिव रहता तो क्या सीता नहीं खाती है, क्या मैं नहीं पढ़ता हूँ, तो डब्ल्यू एच वर्ड जो क्वेश्चन वाले वर्ड हैं वो बाहर हो जाता, वो इंट्रोगेटिव रहता, तो उसका जो भी ट्रांसलेशन करेंगे तो हेल्पिंग वर्ब के सहायता से करेंगे। बट अगर डब्ल्यू एच वर्ड क्वेश्चन वाले वर्ड जो है सेंटेंस के बीच में है तो वो डब्ल्यू एच क्यू के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट होगा, मीन्स उसका जो एग्जैक्ट मीनिंग, जैसे कब, कब का क्या होता है व्हेन, कहाँ, वेयर, राइट, हाउ कैसे, वाई क्यों, इस सब का इंग्लिश आपको देना पड़ेगा, ठीक है। ये हेल्पिंग वर्ब के अकॉर्डिंग नहीं बनेगा अगर डब्ल्यू एच वर्ड वाले बीच में रहते हैं। जैसे सीता क्या नहीं करती है, अगर यह रहता मैं क्या मैं खाता हूँ, तो क्या स्टार्टिंग में ही आ गया, तो इसको हेल्पिंग वर्ब की सहायता से हम ट्रांसलेट करेंगे, राइट। इंट्रोगेटिव, इसमें आ, देखते हैं कैसे करें। तो इसमें देखिए क्या है, व्हाट, उसके बाद डू डज लगेगा। तो सीता क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर, तो इसके साथ डज लगेगा। व्हाट डज, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट, उसके बाद वर्ब का first form. What does Sita not do, करना का डू, राइट, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो पहले यहाँ पे डब्ल्यू एच क्वेश्चन वाले वर्ड आ गए, व्हाट, क्या का इंग्लिश व्हाट, उसके बाद डू या डज, डज आ गया, देन फिर सब्जेक्ट आ गया सीता, फिर नॉट अगर है तो नॉट यूज करेंगे, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ओके, सो कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। आपकी गायें, आपकी गायें दूध क्यों नहीं देती हैं, क्यों नहीं देती हैं। तो यहाँ सेंटेंस देखिए, जो डब्ल्यू एच वर्ड क्यों है वो सेंटेंस के बीच में है, तो दैट मीन्स इसका ट्रांसलेशन जो है डब्ल्यू एच क्यू के अकॉर्डिंग, स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग होगा। दैट मीन्स पहले वाई, व्हाट, व्हेन, तो यहाँ पे क्यों का इंग्लिश क्या होगा, वाई, तो वाई आएगा यहाँ पे, उसके बाद डू और डज लगेगा। तो यहाँ पे आपकी गायें हैं, तो एक से ज़्यादा गाय की बात हो रही थी, यहाँ पे क्या आएगा, डू आएगा, ना कि डज आएगा। तो यहाँ पे सीता थी तो यहाँ पे एक सिंगुलर था तो इसलिए यहाँ पे डज आया, बट यहाँ पे प्लूरल है तो यहाँ पे डू आएगा। तो why do the cows, your cows, okay. So यहाँ पे क्या है, वाई डोंट, राइट। तो यहाँ पे काउस के बाद भी आप जो है नॉट यूज कर सकते हैं, बट डोंट इस तरह करेंगे तो यूज आप कर सकते हैं, राइट। यहाँ पे देखिए क्या है, डजेंट, यहाँ पे अगर डजेंट लिख देते तो भी सही था, सीता के बाद नॉट लगाए तो भी सही है। यहाँ पे योर काउ कॉज के बाद भी नॉट लगा सकते हैं या पहले भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, why does not, why don't, sorry, why don't your cow, है ना, आपकी गायें। तो दैट मीन्स ये सब्जेक्ट हो गया, उसके बाद वर्ब का first form and then object. Why does, why don't your cow give give milk, okay. So यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आया एंड देन डू लगा और नॉट भी लगा। सो, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कैसे तैरता है, वह कैसे तैरता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन वाले वर्ड क्या है, बीच में है, दैट मीन्स इसको हम कैसे ट्रांसलेट करेंगे, वह कैसे तैरता है, राइट। सो यहाँ पे देखिए, पहले तो क्या आ जाएगा, कैसे का इंग्लिश क्या होता है, हाउ, राइट। तो हाउ आएगा, तो हाउ के तुरंत बाद डू या डज लगाना है। तो यहाँ पे वह है, ठीक है, तो वह क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, तो इसके साथ डज लगेगा एंड देन फिर सब्जेक्ट एंड देन वर्ब का first form. So how does he swim, okay. So next one, तुम क्या चाहते हो, तुम क्या चाहते हो, तो क्या जो है सेंटेंस के बीच में है, तो डब्ल्यू एच क्यू के अकॉर्डिंग इसका ट्रांसलेशन होगा। तो इसमें पहले व्हाट आएगा, देन फिर डू डज आएगा। तो यहाँ पे तुम है, तो तुम का इंग्लिश क्या होता है, यू, यू सेकेंड पर्सन है, तो उसके साथ डू लगेगा, राइट। तो व्हाट डू एंड देन फिर क्या, नॉट का सब्जेक्ट क्या है? तुम, तो why do you want, right, why do you want, तुम क्या चाहते हो, राइट। समझ में आ रहा है? अगर आपको समझ में नहीं आया तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए, मैं आपको, अ, लाइक ज़रूर फिर से आंसर समझाऊँगा, एक नहीं हाँ, सौ बार मैं आपको समझाऊँगा। तो अगर आपको कोई भी डाउट है इंग्लिश का से रिलेटेड कुछ भी, सो यहाँ पे देखिए अब नेक्स्ट है इसमें प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। ओके, तो दूसरा प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, इसको हम कैसे पहचानेंगे? आइडेंटिफिकेशन। अगर किसी भी वाक्य में या किसी भी सेंटेंस में रहा हूँ, रहे हो, रहे हैं, रहा है अगर दिखे किसी भी वाक्य अंत में, तो उसका ट्रांसलेशन जो है वो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के अकॉर्डिंग होगा, राइट। वह सेंटेंस प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में होगा अगर किसी भी वाक्य के अंत में इन चारों पांचों में से कोई एक रहे तो, राइट। सो इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो पहले हम लिखते हैं सब्जेक्ट, आ, फिर लिखते हैं हम इसमें, आ, helping verb is am are. तो कब इज लगेगा, कब एम लगेगा, कब आर लगेगा, एंड देन ये हम आपको बताएंगे। एंड देन फिर वर्ब का चौथा form, right, I N G form जिसको बोलते हैं, जैसे कि going, walking, eating, sleeping, laughing, reading, studying. तो ये जो है आई एन जी फॉर्म है जिसको हम वर्ब का चौथा फॉर्म बोलते हैं। एंड देन फिर rest of sentence that means object. जैसे कि मैं खाता हूँ, मैं खा रहा हूँ, सो आई एम ईटिंग, है ना, खा रहा हूँ, हूँ है तो हूँ का इंग्लिश क्या, क्या होता है, एम, राइट। सो मैं, राइट, तुम खाते हो, हो का इंग्लिश क्या होता है, आर, तो वहाँ पे आर होगा। मैं जा रहा हूँ, राइट, या तुम खा रहे हो, राइट, या सीता गा, गाना गा रही है, तो है तो वहाँ पे इज आ जाएगा, राइट। तो यहाँ पे, अ, अ, राइट, तो इसमें पर्सन में कुछ ज़्यादा लेना देना नहीं है। सो इसमें कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, ठीक है। जैसे मैं आम खा रहा हूँ, तो रहा हूँ है तो यहाँ पे मैं के साथ हूँ तो आई एम, उसके बाद वर्ब का चौथा फॉर्म ईटिंग, क्या, a mango, right. So I, I लग गया सब्जेक्ट, फिर helping verb is am are, तो हूँ का क्या होता है, एम होता है। फिर वर्ब का चौथा फॉर्म आई एन जी फॉर्म, तो ईट का प-, चौथा फॉर्म क्या होता है, ईटिंग, फिर a mango, right. So next one देखेंगे, रमेश किताब पढ़ रहा है, रमेश किताब पढ़ रहा है, तो रहा है तो रमेश, राइट, और उसके बाद इज आएगा, रमेश इज क्या करना है, पढ़ना का काम होता है, पढ़ना का क्या होता है, रीड का reading, Ram is reading a book, Ramesh is reading a book. Okay, so next, Pooja गाना गा रही है, पूजा गाना गा रही है, तो रही है, और यहाँ पे पूजा गाना गा रही है, तो सो ये क्या हो जाएगा, पूजा इज, राइट, है का क्या होगा, is singing a song, verb का चौथा फॉर्म। नेक्स्ट, वे लोग दिल्ली जा रहे हैं, तो ये प्लुरल फॉर्म है, तो they are, right, they are going to Delhi, verb का चौथा फॉर्म। नेक्स्ट, सो नेक्स्ट क्या है, present continuous tense. Present continuous tense का यहाँ पे आप निगेटिव क्वेश्चन देखिए, तो सब्जेक्ट इज एम आर, फिर नॉट, वर्ब का चौथा form and then rest of sentence. So यहाँ पे आप देखेंगे, ये मैंने वहाँ पे बताया है बट उसकी ज़रूरत नहीं है। तुम झूठ नहीं बोल रहे हो, रहे हो तो यहाँ पे क्या है, रहे हो, दैट मीन्स, uh, राइट, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में है, तो इसका ट्रांसलेशन जो है उसके स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग हुआ, तो इसका स्ट्रक्चर क्या है, तो यहाँ पे पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर इज एम आर आएगा, तो वो है तो आर आ जाएगा, फिर नॉट लगाएँगे यहाँ पे अगर इंट्रोगेट निगेटिव सेंटेंस है, देन फिर वर्ब का चौथा फॉर्म लगाएँगे। जैसे यू आर, तुम का इंग्लिश क्या हो जाएगा, यू, हो का आर एंड फिर नॉट, निगेटिव है तो नॉट, फिर वर्ब का चौथा form telling a lie, right, telling ये वर्ब का फॉर्म है, टेल का टेलिंग ए लाई, झूठ, तुम झूठ नहीं बोल रहे हो। ओके, सो नेक्स्ट देखते हैं, वह किताब, वह कोई किताब नहीं पढ़ रहा है, वह कोई किताब नहीं पढ़ रहा है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वह का ही सी, राइट, तो यहाँ पे रहा है दैट मीन्स ही आएगा, तो वह ही इज, तो वह के साथ इज, तो he is not reading any book, right, वह कोई बुक नहीं पढ़ रहा है, he is not reading a book, यहाँ पे V four and then any book, right. वे घर नहीं जा रहे हैं, वे घर नहीं जा रहे हैं, सो इसको हम कैसे ट्रांसलेट करेंगे, तो वे, तो यहाँ पे दे आ जाएगा, हैं का आर हो जाएगा, फिर नॉट, फिर जाना का गोइंग एंड देन फिर home. Okay, so they are not going home, right, तो होम के साथ कभी भी प्रीपोजिशन टू का यूज नहीं होता। ओके, सो गोइंग के साथ हमेशा टू का यूज होता है, बट एक्सेप्शन है होम के साथ नहीं यूज होता, तो ये आप हमेशा ध्यान रखिएगा। सो, लड़के क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं, लड़के क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं, सो यहाँ पे क्या होगा, द बॉयज, द बॉयज आर, है ना, है का क्या होगा, are not playing cricket. Present continuous tense का निगेटिव देख लिया, अब इंट्रोगेटिव निगेटिव देखते हैं। तो इंट्रोगेटिव निगेटिव में क्या होगा, इज एम आर से स्टार्ट होगा सेंटेंस, राइट, जो हेल्पिंग वर्ब है उससे सेंटेंस स्टार्ट होगा, देन फिर सब्जेक्ट आएगा, देन फिर नॉट आएगा, देन फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, चौथा फॉर्म एंड देन फिर रेस्ट ऑफ सेंटेंस। जैसे कि am I not eating, are we not eating, are you not eating, are you not eating, right, is he not eating, is she not eating, is it not eating, right, are they, uh, are they not eating. तो इस तरह का जो होगा स्ट्रक्चर होगा। जैसे कि क्या आप किताब पढ़ रहे हैं? तो यहाँ पे क्या देखिए, जो क्वेश्चन इंट्रोगेटिव सेंटेंस है वो स्टार्टिंग में आएगा, क्या जब जो कि क्वेश्चन वाले वाक्य की वर्ड है वो स्टार्टिंग में आएगा। अ-, अगर ये बीच में आएगा, जैसे कि आप क्या पढ़ रहे हैं, तो यहाँ इंट्रोगेटिव सेंटेंस जो है बीच में इंट्रोगेटिव वर्ड है, दैट मीन्स ये डब्ल्यू एच क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट होगा। बट यहाँ पे तो, अ, क्वेश्चन वाले वर्ड क्या है, स्टार्टिंग में है, क्या आप किताब पढ़ रहे हैं, how you will translate it. So इसमें जो है आपको क्या करना है, हेल्पिंग वर्ब आगे करना है। तो यहाँ पे क्या आप किताब पढ़ रहे हैं, तो है का क्या होगा, आर हो जाएगा, तो आर, आर यू है ना, सो हेल्पिंग वर्ब, देन फिर, अ, सब्जेक्ट, देन फिर, अ, वर्ब का फोर्थ फॉर्म। यहाँ पे क्या हो जाएगा, are you reading a book. Next one, क्या वह पत्र लिख रहा है, क्या वह पत्र लिख रहा है। So how you will translate it. तो इसमें देखिए क्या है, अ, तो यहाँ पे है, क्या वह पत्र लिख रहा है, तो इज बाहर आएगा और यहाँ पे वह है, तो वह मेल के लिए है ऐसा प्रतीत होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, इज ही, है ना, लिखना का क्या हो जाएगा, राइटिंग ए लेटर, क्या वह एक पत्र लिख रहा है, is he writing a, is he writing a letter. Next, क्या राम सो नहीं रहा है, क्या राम सो नहीं रहा है। सो यहाँ पे देखिए क्या है, अ, रहा है, तो है का यहाँ पे इज बाहर, हेल्पिंग वर्ब बाहर आएगा, तो इज राम, हेल्प, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर not sleeping. Okay, so is Ram not sleeping. Next, क्या वे पटना नहीं जा रहे हैं, क्या वे पटना नहीं जा रहे हैं। So how you will translate. So यहाँ पे आर आ जाएगा पहले, are they not going to Patna, are they, right, helping verb, then फिर यहाँ पे क्या आ गया, सब्जेक्ट में दे आ गया, फिर नॉट, फिर गोइंग टू पटना, वर्ब का first, fourth form, uh, and then Patna, right. So next देखते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का, इसमें आपको क्या करना है, डब्ल्यू एच क्वेश्चंस, राइट। तो डब्ल्यू एच क्वेश्चन वाले, तो इसमें पहले, अ, what, how, where, when, how, ये सारे जो है वर्ड आएँगे, देन फिर उसके जस्ट बाद हेल्पिंग वर्ब आएगा, इज एम, यहाँ पे एम होगा, सॉरी ए एक्स्ट्रा आ गया है, आर, एंड देन फिर, अ, सब्जेक्ट, देन फिर नॉट अगर निगेटिव है तो देन वर्ब का फोर्थ फॉर्म, जैसे कि how am I not eating, right, तो मैं कैसे नहीं खा रहा हूँ, राइट। सो यहाँ पे देखिए, अ, क्या है आपका, अ, चेंज हो रहा है हेल्पिंग वर्ब के अकॉर्डिंग। कुछ एग्जांपल देख लेते हैं इसमें, राइट।
जैसे, अ, तो यहाँ पे देखिए इंट्रोगेटिव वर्ड जो है वो सेंटेंस के बीच में है, तो इसलिए डब्ल्यू एच क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसका ट्रांसलेशन होगा। जैसे, अ, आप क्या कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, so what are you doing. So यहाँ पे व्हाट आ जाएगा क्या का इंग्लिश, एंड देन फिर are, right, and then you doing, right. So यहाँ पे डब्ल्यू एच वर्ड आ गया व्हाट, एंड उसके जस्ट बाद हेल्पिंग वर्ब हो का क्या होगा आर, देन फिर subject, then V four. Okay, so what are you doing. Next one, वे क्यों रो रहे हैं, वे क्यों रो रहे हैं। So how you will translate, तो वे क्यों, क्यों यहाँ पे बीच में है तो इसका क्या हो जाएगा, क्यों इंग्लिश वाई, वाई, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आर आ जाएगा एंड दे आ जाएगा, राइट। सो यहाँ पे देखिए वाई आर दे वीपिंग, तो W H word and then फिर हेल्पिंग वर्ब, देन फिर सब्जेक्ट, देन फिर वर्ब का फोर्थ फॉर्म। ओके, तुम क्यों नहीं खा रहे हो, क्यों नहीं, तो वाई, वाई आर ना हेल्पिंग वर्ब आ गया and you subject not eating. वे आपकी मदद क्यों नहीं कर रहे हैं, वे आपकी मदद क्यों नहीं कर रहे हैं, तो क्यों बीच में है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वाई आर हेल्पिंग वर्ब आएगा, वाई आर वे, तो दे आ गया नॉट हेल्पिंग यू, आपकी मदद क्यों नहीं कर रहे, राइट। सो नेक्स्ट देखते हैं present perfect tense. Okay, so present perfect tense, इसको हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि कोई भी सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है या नहीं। अगर किसी भी वाक्य के अंत में या किसी भी वाक्य से ऐसा प्रतीत होता हो कि कोई भी वर्क अभी रिसेंटली कंप्लीट हुआ है जिसका प्रेजेंट से रिलेशन है, राइट, तो ऐसे सेंटेंस को हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस कहेंगे या फिर उस टेंस को, उस सेंटेंस को प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट करेंगे। ओके, सो जैसे कि यहाँ पे किसी भी वाक्य नॉर्मली देखा जाए, बट यही नहीं है जो मैंने बताया आपको कि सेंस भी होता है कि कोई भी वर्क अभी रिसेंटली जिसका प्रेजेंट से रिलेशन है, ऐसे सेंटेंस को भी हम क्या करेंगे, ट्रांसलेट करेंगे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग। हम कुछ एग्जाम्पल देखते हैं पहले। अदरवाइज किसी भी वाक्य के अंत में अगर चुका है, चुके हैं, आ, चुके हैं, चुकी है, चुके हो या चुका हूँ या चुकी हूँ, इस तरह का अगर लाइक यू नो दिखाई दे तो उसको हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में रखेंगे, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट करेंगे। जैसे अगर स्ट्रक्चर देखें तो यहाँ पे मैं इसका स्ट्रक्चर बताऊँ तो सब्जेक्ट फिर has have and V three plus object. Okay, so कहाँ पे हैज का यूज होगा, कहाँ पर हैव का यूज होगा, ऑब्लिक करके है तो दोनों तो हम यूज एक साथ नहीं कर सकते। तो अगर थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है तो उसके साथ हैज का प्रयोग होगा, रेस्ट ऑफ के साथ जो है जो भी आए उसके साथ हम हैव का प्रयोग करेंगे। ओके, सो यहाँ पे देखेंगे आप आ, कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि मैं खा चुका हूँ, राइट। अगर मुझसे पूछेगा कि प्लीज़, आ, टेस्ट इट, तो मैं बोलूँगा यार मैंने अभी जस्ट खाया है, मैं खा चुका हूँ, so I can't take a bite even. Okay, so यहाँ पे, अ, अभी जो है खाना जो है वर्क जो है वो जस्ट कंप्लीट हुआ है, मैं खा चुका हूँ। सो, इसमें 100% वर्क कंप्लीशन की बात हो रही है और ये करंट से प्रेजेंट से रिलेट कर रहा है। मैं खा चुका हूँ तो हूँ दैट मीन्स अभी का मैंने खाया है। तो इसका ट्रांसलेशन कैसे होगा, तो मैं सब्जेक्ट फिर हैज और हैव, तो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ हैज यूज होगा, जो कि ही सी इट या कोई भी वस्तु या व्यक्ति अगर सिंगल, अ, इंडिविजुअल का बोध कराता हो तो उसको हम थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में रखते हैं और उसमें जो है हैज का प्रयोग होता है, सभी के साथ हैव का प्रयोग होगा, बाकी सिर्फ थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ हैज का होगा। जैसे तो यहाँ पे मैं, तो मैं का इंग्लिश क्या होता है आई, तो वो फर्स्ट पर्सन में है तो उसके साथ हैव ही यूज होगा, हैज का यूज नहीं होगा। ओके, सो यहाँ पे आई हैव, राइट, ईट का वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज होगा। यहाँ पे वर्ब का थर्ड फॉर्म क्या होता है, eat, eat, eaten. Okay, so eat, ate, eaten. Okay, so यहाँ पे I have eaten. Okay, so next, हमने वह किताब पढ़ ली है, मतलब अभी करंटली मैंने वो किताब पढ़ ली है, मतलब काम कंप्लीशन का इसमें बोध हो रहा है कि जो पढ़ने का काम था वो मैंने कंप्लीट कर लिया है अभी रिसेंटली। सो इसको हम कैसे ट्रांसलेट करेंगे, तो हमने वह किताब पढ़ ली है। ओके, सो यहाँ पे वी, वी के साथ क्या यूज करेंगे, तो ये इससे पता लग रहा है कि इसका काम जो है अभी रिसेंटली कंप्लीट हो चुका है, दैट मीन्स इसका ट्रांसलेशन प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग होगा। सो इसमें हम यूज करेंगे वी, वी के साथ यहाँ पे हैज और हैव, मतलब यहाँ पे हैव लगेगा क्योंकि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर नहीं है, ये फर्स्ट पर्सन प्लूरल फॉर्म है, तो यहाँ पे हम हैव का यूज करेंगे। तो वी हैव, ओके, सो क्या होगा यहाँ पे वी हैव, रीड का क्या होगा, रीड रेड रेड, तो यहाँ पे, uh, we have read, uh, this book, right, लिखा सेम होता है but pronunciation read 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 होता है, राइट। तो we have read this that book, वह किताब पढ़ ली है। वी हैव ना, यहाँ पे सब्जेक्ट फिर हैज या हैव, तो यहाँ पे हैव लगेगा क्योंकि ये फर्स्ट पर्सन प्लूरल फॉर्म में है, और फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म होगा, देन फिर rest of sentence. We have read that book, वह किताब हमने पढ़ ली है। ओके, सो नेक्स्ट वन, राम सो चुका है, सोने का काम हो चुका है, राइट, सो चुका है, राइट, वो सोने वाला था तो सोने का काम वो कर चुका है। तो इसमें जो है राम एंड देन फिर हैज लगेगा या हैव लगेगा, तो इसमें थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है तो यहाँ पे क्या होगा, हैज का यूज होगा। तो Ram has, okay, so Ram has आ, सोना का क्या होगा? स्लीप, स्लैप्ट, स्लैप्ट, तो राम हैज स्लैप्ट। ओके, तो राम हैज स्लैप्ट। नेक्स्ट देखते हैं इसमें, तुम खेल चुके हो, तुम खेल चुके हो। सो इसमें खेलने का काम हो चुका है, दैट मीन्स इसका भी ट्रांसलेशन सेम, अ, स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग होगा। तो यू के साथ क्या लगेगा? हैव लगेगा। तो you have played, right, verb का third form play, played, played होता है। So you have played. Okay, so अब हम देखेंगे इसमें कुछ निगेटिव सेंटेंस। निगेटिव सेंटेंस में सिर्फ नॉट लगाना है हैज हैव के बाद, एंड देन फिर रेस्ट सेम रहेगा। जैसे I have not eaten, you have not eaten, right, he has not eaten. Okay, so जैसे कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं इसमें, जैसे कि मैंने राम को नहीं देखा है, राइट। तो अगर किसी ने पूछा आपसे, राइट, किसी ने पूछा तुमने मेरे भाई को देखा है क्या, तुमने उसको देखा है क्या, तो मतलब आपने बोला नहीं मैंने उसे नहीं देखा। जो आपका देखने का काम था, अ, कि आपने देखा है या नहीं देखा, वो तो कंप्लीट हो चुका है। दैट मीन्स इसका ट्रांसलेट भी कैसे होगा, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग होगा, क्योंकि उसने जो पूछा देखने का काम वो आप कर चुके हो, राइट। तो मतलब आपने नहीं देखा है तो आपका काम वहाँ पे फिनिश हो गया देखने का। सो, इसको हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट करेंगे। तो मैंने, तो मैं के साथ क्या लगेगा, हैज या हैव, तो यहाँ पे हैव लगेगा। So I have not, verb का जो यहाँ पे देखना है सी होता है, सी सीन, सी सॉ सीन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सीन हो जाएगा, right. I have not seen the Ram, मैंने राम को नहीं देखा है, ठीक है। सो नेक्स्ट वन, उन्होंने मेरी मदद नहीं की है, राइट, उन्होंने मेरी मदद नहीं की है। तो जो मदद करने का जो आपने प्रॉमिस किया था या जो आप मदद मेरी कर सकते थे वो आपने नहीं किया है, अभी तक जो मदद करने का था आपने नहीं किया है। ओके, सो इसका भी ट्रांसलेशन क्या होगा, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग होगा। लाइक सो उन्होंने दे, दे के साथ क्या लगेगा, have not helped me, verb का third form. Okay, so next one, बच्चे स्कूल नहीं गए हैं, बच्चे स्कूल नहीं गए हैं। So how you will translate it, तो गए हैं, तो बच्चे स्कूल नहीं गए मतलब जाने का जो काम था स्कूल जाने का वो नहीं हुआ, राइट। बच्चे स्कूल नहीं गए हैं तो आज बच्चे स्कूल नहीं गए, तो बच्चे के स्कूल जाने का काम नहीं हुआ, राइट। तो इसको भी ट्रांसलेट उसी स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग हुआ। द चिल्ड्रेन, द चिल्ड्रेन तो वर्ब फॉर्म है, प्लुरल फॉर्म में है, तो इसको हम हैव लगाएँगे। द चिल्ड्रेन हैव नॉट, यहाँ पे वर्ब का तीसरा फॉर्म गो का क्या होगा, जाना का गो होगा, तो गो वेंट गॉन, तो गॉन हो जाएगा। Okay, so the children have not gone to school.
उसने गाना नहीं गाया है, तो गाना गाने का काम जो था पहले वो ना तो लाइक गा लेता या ना गाता, तो वो काम गाने का जो है नहीं हुआ है, जो टाइम ओवर हो चुका है प्रेजेंट में। तो यहाँ पे उन उसने राइट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी हैज नॉट, सी के साथ क्या लगेगा, हैज, तो यहाँ पे ही भी हो सकता है, गाया है, तो ही हैज नॉट, सी सिंगिंग का थर्ड फॉर्म का सिंग सेंग संग, राइट, तो वर्ब का third form sung the song. Okay, so present perfect का यहाँ पे आप देखेंगे interrogative negative sentence, interrogative negative sentence इसको कैसे हम ट्रांसलेट करेंगे फ्रेंड्स। सो इसको देखिए यहाँ पे क्या है आपका, आ, इसमें जो है हैज हैव जो हेल्पिंग वर्ब है वो बाहर आएगा, देन फिर इसमें सब्जेक्ट का यूज होगा, देन फिर नॉट, देन फिर वर्ब थ्री का form and then rest of sentence. जैसे have I not eaten, have you not eaten, right, has, तो यहाँ थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ है तो हैज लगेगा, फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट, फिर ईटन, वर्ब का थर्ड फॉर्म हमेशा लगेगा। ओके, सिर्फ, सिर्फ थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ हैज, बाकी सभी के साथ हैव। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्या तुमने राम को पीटा है, क्या तुमने राम को पीटा है, तो तुमने यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट है, तो सब्जेक्ट जो है सेकेंड पर्सन में है, तो इसके साथ क्या लगेगा, हैव लगेगा, क्या लगेगा, हैव लगेगा। So have you, have you, right, have you beaten Ram, right, verb का थर्ड फॉर्म आ गया एंड देन फिर राम। क्या वे यहाँ आए हैं, क्या वे यहाँ आए हैं। सो, यहाँ पे आप देखेंगे तो आए हैं, क्वेश्चन पूछा गया है, आया या नहीं आया, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। तो क्या वे यहाँ नहीं आए हैं, तो वे है, तो वे का मतलब थर्ड पर्सन प्लूरल फॉर्म में है, तो इसमें हम क्या यूज करेंगे, इसमें हम यूज करेंगे हैव यूज करेंगे, राइट। सो यहाँ पे have they, right, have they, come का तीसरा फॉर्म क्या होता है, come, came, come. Okay, so यहाँ पे हैव दे कम देयर या here, have they come here, got it. यहाँ पे हैव लगा, इंट्रोगेटिव है इसलिए हेल्पिंग वर्ब हेल्प बाहर आएगा। Okay, so subject and then फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म, देन फिर ऑब्जेक्ट। ओके, नेक्स्ट, क्या उसने पढ़ाई नहीं की है, राइट, क्या उसने पढ़ाई नहीं की है। सो यहाँ पे उसने, तो उसने मतलब एक व्यक्ति या वस्तु का बोध हो रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हैज होगा, राइट, हैज सी और ही, राइट, नॉट स्टडीज, right. So has she not, right, has she not studies. Next, क्या आपने मैच नहीं खेला है, क्या आपने मैच नहीं खेला है, तो मैच खेलने का काम आपने नहीं किया, तो यहाँ पे आपने है तो यू है, सेकेंड पर्सन है तो हैव यूज होगा, तो have you not played, played match, have you not played a match. अब यहाँ पे देखिए क्या है, डब्ल्यू एच क्वेश्चंस, ठीक है, तो डब्ल्यू एच क्वेश्चंस, सो इसमें आप देखेंगे क्या है, सो अगर इंट्रोगेटिव वर्ड जैसे कि कब, कहाँ, कैसे, क्यों, आ, आ, कहाँ, राइट, तो क्यों, तो ये सब अगर सेंटेंस, वाक जो वर्ड है वाक्य के बीच में आए तो उसका ट्रांसलेशन डब्ल्यू एच क्यू के अकॉर्डिंग होता है। तो उसका स्ट्रक्चर है, यहाँ पे डब्ल्यू एच वर्ड पहले यूज करेंगे, इसके बाद हैज हैव, देन फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट, फिर verb three, then rest of sentence. जैसे how, how have I not eaten, मैंने कैसे नहीं खाया, मैंने कैसे नहीं खाया, ठीक है, यहाँ पे इंट्रोगेटिव, अ, का साइन होगा। सो, जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, आ, आपने क्या लिया, क्या किया है, आपने क्या किया है, है ना, तो क-, क्या किया है इसलिए पूछ रहा है, दैट मीन्स आपने पहले जो करना था वही पूछ, पूछा जा रहा है, तो काम कंप्लीट हो चुका है प्रेजेंट में, राइट। सो आपने क्या किया है, तो क्या का इंग्लिश क्या हो जाएगा, व्हाट, राइट। अब व्हाट के साथ हैज लगेगा या हैव लगेगा, ये आपको डिसाइड करना है। तो आपने है तो यू, तो दैट मीन्स हैव लगेगा, तो व्हाट हैव यू, राइट, उसके बाद सब्जेक्ट आएगा डन, है ना, वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो what have you done. Next, उसने तुम्हें क्यों पीटा है, राइट, उसने तुम्हें क्यों पीटा है। सो इसमें देखिए क्यों, क्यों के साथ तुम है, तुम्हें, उसने तुम्हें, उसने तुम्हें क्यों पीटा है, तो उसने, तो उसने यहाँ पे सब्जेक्ट है, तुम्हें क्या है, ऑब्जेक्ट है, तो उसने तुम्हें क्यों पीटा, तो तुम्हें पीटने का काम तुम पे हो रहा है, तो तुम यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट हो जाएगा, और उसने क्या होगा यहाँ पे, सब्जेक्ट होगा। तो उसने दैट मीन्स एक थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, तो हैज का यूज होगा यहाँ पे, तो क्यों का क्या हो जाएगा, why, why has he, right, why has he, uh, uh, like you know beaten you, पीटना का क्या हो जाएगा, beaten, why has he beaten you. बच्चे क्यों नहीं, क्यों नहीं सोए, राइट, तो बच्चे क्यों नहीं सोए, इसको इसमें आप देखेंगे तो बच्चे, तो एक से ज़्यादा बच्चों की बात हो रही है, दैट मीन्स इसका जो है ये, अ, थर्ड पर्सन प्लूरल फॉर्म में है। ओके, सो इसके साथ हैव का यूज होगा, हैव द चिल्ड्रेन, बच्चे यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट है, तो have the children, have the children, Have the children not sleep का थर्ड फॉर्म क्या होता है? Slept, right. So why why have the children not slept, right, why have the children not slept. Next, क्या आपने क्या नहीं किया, ये देखिए यहाँ पे सेम सेंटेंस आ गया है। So what have you not done. So यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस की अब बात करेंगे हम इसमें। तो इसको हम कैसे पहचानेंगे कि कोई भी वाक्य जो है, कोई भी सेंटेंस जो है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में है, तो इसको कैसे पहचानेंगे? तो देखते हैं इसमें, अगर किसी भी वाक्य में या किसी भी सेंटेंस में ऐसा दिख रहा है या आपको फील हो रहा है कि कोई वर्क या एक्टिविटी प्रेजेंट में होता ही रह रहा है, कंटिन्यू कंटिन्यू है, राइट, एक टाइम पीरियड से वो हो ही रहा है। जैसे कि मैं अभी ये क्लास ले रहा हूँ तो मैं ये कर रहा हूँ, बट कोई भी वर्क एक टाइम लिमिट से चलता ही आ रहा है, जैसे ता रहा हूँ, ते रहे हैं, ती रहे रही है, ता रहा है, ते रहे हो। सो इस तरह के जो है सेंटेंस अगर दिखे तो उसका ट्रांसलेशन जो है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के अकॉर्डिंग होगा। आप इसको और अच्छे से बेहतर ढंग से समझ पाएंगे जब मैं एग्जाम्पल दूंगा, राइट। तो इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं पहले। तो स्ट्रक्चर में यहाँ पे देखिए पहले सब्जेक्ट का यूज होगा, देन फिर हैज या हैव। तो हैज सिर्फ थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ यूज होगा, बाकी सभी के साथ हैव यूज होगा। एंड देन फिर been, right, have been, and then फिर वर्ब का fourth form and rest of sentence. जैसे जैसे मैं खाता रहा हूँ, राइट, तो खाने का जो काम है वो कंटिन्यूसली चलता रहा है, राइट। सो मैं खा रहा हूँ अभी की बात नहीं, एक पास्ट में स्टार्ट हुआ एंड देन फिर वो करता ही आ रहा हूँ। सो इस टेंस में आई हैव बीन ईटिंग, तो पहले सब्जेक्ट आया हैव बीन, फिर वर्ब का फोर्थ फॉर्म। नेक्स्ट, हम पढ़ते रहे हैं, हम पढ़ते रहे हैं। So how you will translate, तो यहाँ पे देखिए तो पढ़ने का काम जो है कंटिन्यू जारी है। So we have been reading या studying, we have been reading और स्टडिंग। नेक्स्ट, राम तैरता रहा है, राइट, राम क्या कर रहा है, तैरता ही रहा है, रहा है, राइट। सो एक टाइम लाइन से, राइट, किसी भी टाइम से, मॉर्निंग से, इवनिंग से, नौ बजे से, चार बजे से, दो बजे से, एक साल से, पाँच साल से, राइट। तो इस एक टाइम लिमिट होता है इसमें प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में, तो वो करता आ रहा है, राइट। सो इसका ट्रांस राम तैरता रहा है, तो राम के साथ क्या हो जाएगा, हैज हो जाएगा, Ram has been, right, Ram has been swimming, Ram has been swimming. वह खेलता रहा है, तो he has been playing. Next, मैं इस किताब को तीन घंटे से पढ़ रहा हूँ, राइट, एक टाइम लिमिट हो गया, तो मैं इस किताब को तीन घंटे से पढ़ रहा हूँ। तो पढ़ने का काम जो है चलते आ रहा है प्रेजेंट में लास्ट थ्री आवर से। सो इसमें क्या होगा, आई के साथ हैव लगेगा, I have been reading, reading this book, और यहाँ पे तीन घंटे से for three hours, right, I have been reading this book for three hours. अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, कब सिंस का यूज करें, कब जो है यहाँ पे आ, हम फॉर का यूज करें और कब हम फ्रॉम का यूज करेंगे। तो यहाँ पे अभी फ्रॉम भूल जाइए, अभी फॉर और सिंस का बात करते हैं। जब भी कोई टाइम लाइन सिर्फ अगर यू नो एक अंदाजा हो, जैसे कि इसमें तीन घंटा, तो यहाँ पे पता चल रहा है कि तीन घंटा कौन सा तीन घंटा, नौ बजे से, दस बजे से, या फिर कब से, कौन सा तीन घंटा, कब, कितने से कितने बजे तक। तो टाइम लाइन फिक्स नहीं है, सिर्फ यहाँ पे बताया बताया जा रहा है कि तीन घंटे से। जब टाइम लाइन फिक्स नहीं हो तो उसमें हम फॉर का यूज करेंगे, अगर टाइम लाइन फिक्स हो तो उसके साथ सिंस का यूज करेंगे। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे मैं नौ बजे से पढ़ रहा हूँ, I have been reading this book since nine o'clock. नौ बजे टाइम फिक्स है, नौ बजे। अगर बोला जाएगा कि मैं दो घंटे से पढ़ रहा हूँ, so I have been reading और स्टडिंग फॉर टू आवर्स, मैं दो घंटे से पढ़ रहा हूँ, तो इसमें टाइम फिक्स नहीं है, बट जहाँ पे टाइम फिक्स है वहाँ पे हम सिंस का यूज करेंगे। ओके, सो मैं छः बजे से दौड़ रहा हूँ, तो यहाँ पे देखिए टाइम लिमिट जो है छः बजने का वो फिक्स है, वो छः बजे से दौड़ रहा है, राइट। तो यहाँ पे क्या होगा, I have been running, right, since six o'clock, right. यहाँ पे क्या है, सिंस आ जाएगा क्योंकि टाइम लाइन फिक्स है। यहाँ पे तीन घंटा, कौन सा तीन घंटा, दो बजे से, पाँच बजे से, कितने बजे से दो तीन घंटा। तो जहाँ पे टाइम लाइन फिक्स नहीं हो वहाँ पे फॉर का यूज करेंगे, जहाँ पे टाइम लाइन फिक्स हो वहाँ पे हम जो है सिंस का यूज करेंगे। जैसे सुबह से, शाम से, आठ बजे से, नौ बजे से, उन्नीस सौ पचास से, उन्नीस सौ सैंतालीस से, राइट। तो इस तरह के जो टाइम लाइन फिक्स होते हैं उसके साथ सिंस का यूज होता है, रेस्ट ऑफ के साथ फॉर का यूज कर लेते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट, वह 2018 से इस स्कूल में पढ़ रहा है, वह 2018 से इस स्कूल में पढ़ रहा है। सो टाइमलाइन फिक्स है यहाँ पे, 2018 से वो पढ़ने का काम इस स्कूल में कर रहा है कंटिन्यूसली, तो इसके साथ सिंस का यूज होगा। तो वह है, तो वह के साथ हैज का यूज होगा, ना कि हैव का यूज होगा। So he has been studying in this school since 2018। Okay, so यहाँ पे देखिए क्या है, पहला जो है सब्जेक्ट ही है, एंड देन फिर यहाँ पे आप देखेंगे क्या है, uh, यहाँ पे हैज होगा क्योंकि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, उसके बाद बिन, उसके बाद वर्ब का फोर्थ फॉर्म एंड फिर इन दिस स्कूल, इस स्कूल में सिंस 2018। नेक्स्ट, सीता सुबह से लिख रही है, सीता सुबह से लिख रही है, तो यहाँ पे सुबह से एक टाइमलाइन फ्री है, सुबह से लिख रही है, तो Sita has been writing, uh, a letter since morning, तो ए लेटर की बात नहीं है यहाँ पे, Sita has been writing since morning. Okay, next, present perfect continuous tense. So यहाँ पे देखिए इसका क्या है, निगेटिव में क्या है, तो इसमें सब्जेक्ट, ठीक है, फिर हैज हैव, आ, फिर यहाँ पे क्या आ जाएगा, नॉट आ जाएगा, फिर बिन, बिन के पहले नॉट लगेगा, बहुत सारे कैंडिडेट गलत करते हैं इसको, तो सब्जेक्ट हैज हैव, फिर उसके बाद नॉट आएगा, हैज हैव के बाद नॉट आएगा, बिन बाद में आएगा, फिर वर्ब का fourth form, rest of sentence. जैसे मैं सुबह से नहीं दौड़ रहा हूँ, मैं सुबह से दौड़ने का काम नहीं कर रहा हूँ, तो यहाँ पे क्या होगा, आई के साथ हैव लगेगा, सो आई हैव, उसके बाद तुरंत नॉट लग जाएगा, I have not been running since morning, right. जैसे देखिए यहाँ पे क्या है, I have not been, right, यहाँ पे हैव के तुरंत बाद, यहाँ पे देखिए हैव के तुरंत बाद नॉट लगाना है, देन फिर बिन लगाना है, फिर रनिंग, राइट, सिंस मॉर्निंग। वह दो दिनों से काम नहीं कर रहा, तो दो दिन कौन सा दिन, पाँच से दो दिन, ये कब से दो दिन, तो टाइमलाइन यहाँ भी फिक्स नहीं है, यहाँ पे सिंस के बदले क्या यूज होगा, फॉर का यूज होगा। जैसे यहाँ पे वह दो दिनों से, तो वह है, दैट मीन्स ये थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, तो इसमें हम क्या यूज करेंगे, तो इसमें हम यूज करेंगे फॉर यूज करेंगे, और यहाँ पे वह है तो हैज का यूज करेंगे। Okay, so he, uh, is not working for two days. Okay, so वह दो दिनों से काम नहीं कर रहा है, इसको कंटिन्यूअस टेंस के अकॉर्डिंग यहाँ पे ट्रांसलेट कर दिया गया है क्योंकि ये सिमिलर लगता है, वह दो दिनों से काम नहीं कर रहा है, इसको उस तरह से भी हम बना सकते हैं। He is not working for, uh, two days और he has not been, he has not been working for two days, दोनों करेक्ट है। ओके, सो नेक्स्ट चलते हैं अब present परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के जो है interrogative negative sentence. Okay, so इसमें, आ, इसमें जो है इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस, तो इसमें हैज हैव पहले आ जाएगा, right. So has have first आ जाएगा स्टार्टिंग से, जैसे कि यहाँ पे क्या वह सुबह से दौड़ रहा है, है ना। सो क्या वह सुबह से दौड़ रहा है, तो यहाँ पे, अ, इंट्रोगेटिव है तो हैज हैव से स्टार्ट होगा, तो वह के साथ हैज लगेगा, राइट। तो यहाँ पे क्या होगा, has he been running since the morning. Okay, क्या आप यह काम सालों से नहीं कर रहे हैं, तो सालों से, टाइमलाइन कोई फिक्स नहीं, कितने साल से, राइट, कब से, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा यूज, फॉर यूज हो जाएगा सिंस के जगह पे। तो क्या आप यह काम नहीं कर रहे हैं, तो क्या आप, आपके साथ क्या है, थर्ड पर्सन नहीं है, ये सेकेंड पर्सन तो यू है, तो यू के साथ हैव लगेगा। Have you, have you not been, right, have you not been, been के पहले ही नॉट लगेगा, right, have you not been doing this work, right, for 10 years, right, क्या आप यह काम सालों से नहीं कर रहे हैं। ओके, वह सुबह से क्यों रोता रहा है, राइट, सुबह से टाइमलाइन फिक्स है, वह है तो हैज होगा। तो यहाँ पे ये देखिए क्या है, डब्ल्यू एच क्वेश्चन है, क्यों रोता रहा है, तो क्यों जो है, जो इंट्रोगेटिव वर्ड है वो सेंटेंस के बीच में है, तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, यहाँ पे डब्ल्यू एच वर्ड हम यूज करेंगे। ओके, सो यहाँ पे आप देखेंगे तो क्या हो जाएगा, why has, right, why has, why has been, okay, so why has been, okay, so यहाँ पे, अ, सोना का क्या हो जाएगा, sleeping since morning. Why has he, right, he been crying, okay, यहाँ पे रोना है तो क्राइंग सिंस मॉर्निंग, ठीक है। नेक्स्ट, आप 2 साल से कहाँ रह रहे हैं, आप 2 साल से कहाँ रह रहे हैं। So how you will like you translate it, तो आप 2 साल से, तो यहाँ पे इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, डब्ल्यू एच क्वेश्चन है, जो यहाँ पे कहाँ है वो बीच में है, तो डब्ल्यू एच के अकॉर्डिंग बनाएँगे तो कहाँ का क्या हो जाएगा, वेयर, तो आप है तो यहाँ पे सेकेंड पर्सन है तो हैव का यूज होगा, तो वेयर हैव, ओके, सो आप वेयर हैव यू, uh, बिन, uh, रह रहे हो, रहना का क्या होगा, स्टेइंग या living, right, for 2 years, okay, तो where have you been living for 2 years, तो वेयर आ गया, वेयर के साथ यहाँ पे यू है तो हैव आ जाएगा, फिर बिन आ जाएगा, फिर living for 2 years. Past tense, okay, so present tense अभी खत्म हुआ एंड देन फिर Past Tense अभी देखते हैं एंड देन फिर Future Tense भी हम कवर करेंगे। सो Present Tense में अगर कोई भी डाउट रह गया हो, कुछ भी, आ, कंफ्यूजन हो या कुछ और एग्जाम्पल्स आपको चाहिए, राइट, तो आप जो है लाइव सेशन अभी एक्चुअली पूरा का पूरा टेंस हमने कंप्लीट कर लिया है, पूरा वॉइस कंप्लीट कर लिया है, मॉडल वर्ब कंप्लीट कर लिया है लाइव सेशन में। तो आपको अगर इसमें डाउट है तो आप मुझे कमेंट कीजिए या फिर आप Telegram, Instagram इस पे ज्वाइन करके पर्सनली आप पूछ सकते हैं। लाइव सेशन ज्वाइन कीजिएगा, मंडे से लाइव सेशन हमारा फिर से, अ, रिज्यूम हो रहा है, फिर से स्टार्ट हो रहा है, तो आप उसमें भी ज्वाइन करके इस, किसी भी तरह के जो है इंग्लिश से रिलेटेड क्वेश्चन आप पूछ सकते हो, राइट। आप वहाँ पे अपनी इंग्लिश को ग्रूम कर सकते हो grammar वाइज, ट्रांसलेशन वाइज, या फिर आप स्पोकन इंप्रूव करना चाहते हो, वोकेबलरी इंप्रूव करना चाहते हो, you can groom your English. Okay, so अब हम देखते हैं भूतकाल। ओके, सो भूतकाल ऐसा वर्क या एक्टिविटी या ऐसा क्रिया जो या काम जो कि पास्ट में हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका है, उसको हम past tense कहते हैं। उसको हम past tense like you know इसके चार टाइप्स होते हैं, जैसा कि Present जो है टेंस में चार टाइप्स थे, तो चार टाइप्स कौन कौन से हैं? Simple past tense, past indefinite tense. तो अगर आप सिंपल past tense कहें या पास्ट इंडेफिनिट टेंस कहें, दोनों कह सकते हैं आप एज यू यू विश। सो दूसरा पार्ट है इसका पास्ट कंटिन्यूअस टेंस या पास्ट प्रोग्रेसिव टेंस, तो दोनों में से आपको जो कहना है आप कह सकते हैं। तीसरा पास्ट परफेक्ट टेंस, चौथा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो अब हम वन बाय वन इसको जानेंगे कि इसका आइडेंटिफिकेशन कैसे कैसे करेंगे, कैसे हम पहचानेंगे कि कोई भी सेंटेंस कैसे किस टेंस में है, किस टाइप्स के हैं और उसको कैसे, उसका फॉर्मूला क्या है ट्रांसलेट करने का विथ एग्जाम्पल। ओके, जैसे पहला सिंपल past tense. अगर किसी भी वाक्य, किसी भी सेंटेंस में अगर दिखे कि इसके लास्ट में था, थी, थे या आ, ई, ए रहा है, लगा रहा, मतलब दिख रहा है, तो उसका जो है ट्रांसलेशन सिंपल past tense के अकॉर्डिंग होगा या फिर उस वाक्य को सिंपल past tense में कहेंगे। ओके, सो इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसका फॉर्मूला क्या है, कैसे हम इसको ट्रांसलेट करेंगे। ओके, सो यहाँ पे आप देखें तो इसका स्ट्रक्चर है, पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे एंड देन फिर वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज करेंगे, राइट। वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज करेंगे एंड देन फिर रेस्ट ऑफ सेंटेंस जैसे कि ऑब्जेक्ट हम यूज करेंगे। तो पर्सन इसमें देखिए, इसमें पर्सन का ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल नहीं है, बट फिर भी जैसे यहाँ पे क्या होगा, आई, मैं, मैंने खाया, आ लगा हुआ है यहाँ पे, मैंने खाया, तो मतलब खाने का काम हो चुका है। सो यहाँ पे वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगेगा, तो आई एट, खाना का ईट से ate. Okay, so we ate, you ate, you ate, he ate, they ate. तो यहाँ पे किसी भी टेंस, किसी भी पर्सन, राइट, सॉरी, किसी भी नंबर और किसी भी पर्सन में रहे तो हमेशा वी टू ही यूज होगा। जैसे मैं गया, राइट, मैं गया, तो यहाँ पे आ लगा हुआ है, ठीक है। सो इसका सिंपल Present tense में ये सेंटेंस है, तो इसका हम कैसे ट्रांसलेट करेंगे, राइट। तो पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे, सब्जेक्ट क्या है, मैं, एंड देन फिर क्या है इसमें गया, तो जाना का जाना, तो यहाँ पे वी टू लगेगा, तो आई वेंट, क्या होगा, I went. Okay, so next Sita I, right, I E, E लगा हुआ है तो दैट मीन्स ये सिंपल past tense में है। तो सीता, सीता कैम, कम का दूसरा फॉर्म क्या है, कैम, वी टू लगेगा। सो तीसरा उस आ, उसने एक पत्र लिखा, सॉरी यहाँ पे उसने होगा, टाइपिंग एरर है, तो उसने एक पत्र लिखा, दैट मीन्स आ, आ है तो दैट मीन्स ये सिंपल Past Tense है। तो उसने एक पत्र लिखा तो ही आ, होगा, क्योंकि लिखी होता तो सी होता, तो यहाँ पे ही wrote a letter, right. Verb का दूसरा फॉर्म लिखना का क्या होता है, write, wrote, written, writing and writes. Okay, तो वर्ब का दूसरा फॉर्म राइट का क्या होता है, रोट। तो ही रोट ए लेटर, ठीक है। सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, he wrote a letter, V two subject plus verb का सेकेंड फॉर्म, देन फिर rest of sentence object. Okay, so next, मैंने अपनी कार बेच, आ, बेच दी, राइट, बेच दी, ई लगा हुआ है, तो यहाँ पे, आ, इसका मैंने अपनी कार बेच दी, तो आई सेल, बेचना का क्या होता है, सेल, सेल का दूसरा फॉर्म क्या होता है, सेल का sold, I sold my car. Okay, so I sold my car. Next, अब इसमें क्या है, निगेटिव सेंटेंस। निगेटिव सेंटेंस में इसमें जैसे ही निगेटिव सेंटेंस आएगा Past Tense में तो उसमें डिड लगेगा। क्या लगेगा, डिड लगेगा। सब्जेक्ट के बाद डिड नॉट, सब्जेक्ट के बाद डिड नॉट एंड यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, जैसे डिड लगा वर्ब का पहला फॉर्म लग जाएगा। ओके, सो जैसे I did not eat, we did not eat, तो यहाँ पे ज़्यादा third person singular like first person या सेकेंड पर्सन का ज़्यादा रोल नहीं है, क्योंकि first person, second person, third person में सभी में डिड ही लगेगा। ओके, सो कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। सो यहाँ पे negative subject plus did not plus V one, फिर रेस्ट ऑफ सेंटेंस। मैंने नहीं खाया, आ मतलब खाया, तो ये क्या है, ये सिंपल Past Tense में है। तो दैट मीन्स इसका ट्रांसलेशन जो होगा कैसे होगा, उसमें, अ, सब्जेक्ट लगाएँगे एंड निगेटिव में है तो डिड नॉट लगेगा। कहीं पे ऐसा नहीं है कि डू डज वाला केस, क्योंकि Past Tense में तो डिड लगेगा आँख कान मूंद के। So he did not eat, यहाँ पे एट भी नहीं होगा क्योंकि डिड लग गया तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होगा, ये आप ध्यान रखिएगा। So he did not eat, यहाँ पे एट नहीं होगा, ईट होगा बिकॉज यहाँ पे डिड लग गया। ओके, दूसरा, मैंने उसे नहीं देखा, तो मैंने उसे नहीं देखा तो आई उसके बाद नहीं है तो दैट मीन्स इंट्रोगेटिव है, इसके साथ तुरंत आँख कान मूंद के डिड लगाना पड़ेगा। तो I did not seen, see, seen नहीं होगा, सी होगा, राइट, तो सी होगा क्योंकि सीन, राइट, सॉ भी नहीं होगा, तो I did not see him, I did not see him. Okay, so उसने कोई किताब नहीं खरीदी, राइट? सो उसने कोई किताब नहीं खरीदी, खरीदी ई, ई लगा हुआ है, that mean simple past tense है। तो इसका हम कैसे ट्रांसलेशन करेंगे, इसमें भी निगेटिव है तो डिड लगेगा। तो उसने, उसने मतलब खरीदी, उसने कोई किताब नहीं खरीदी, तो दैट मीन सी, वह कोई लड़की है जिसने कि कोई किताब नहीं खरीदी, तो सी होगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, she did not buy a book, any book. Okay, so यहाँ पे क्या है, एनी बुक, तो यहाँ पे ही और सी, तो she did not buy any book और a book, any book. Okay, so concept आपको समझ में आ गया। तो हम वहाँ नहीं गए, ए लगा हुआ है तो हम वहाँ नहीं गए, सो हम वहाँ नहीं गए, तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस नहीं, निगेटिव सेंटेंस है, तो, तो डिड लगेगा। तो वी डिड नॉट, यहाँ पे क्या होगा, जाना, जाना का गो, वी टू भी नहीं लगेगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगेगा। सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, we did not go there, वहाँ का there. Okay, so let me take some water, please give a moment. Okay, Thank you. So ये कंटिन्यू क्लास चल रहा है तो that's why. Okay, so so simple past tense में जब इंट्रोगेटिव सेंटेंस आए, जैसे कि आपने निगेटिव सेंटेंस में देखा कि सब्जेक्ट के तुरंत बाद हमें डिड नॉट लगाना होता है निगेटिव सेंटेंस में, इंट्रोगेटिव सेंटेंस में स्टार्टिंग में ही डिड लगाना पड़ता है और उसके बाद सब्जेक्ट आता है एंड देन फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। ओके, एंड अगर इसमें निगेटिव है तो यहाँ पे सब्जेक्ट के बाद नॉट भी यूज करते हैं। जैसे और उसके बाद डब्ल्यू एच क्वेश्चंस, अगर इंट्रोगेटिव में डब्ल्यू एच क्वेश्चन मतलब जो इंट्रोगेटिव वर्ड है, व्हाट, कहाँ, कब, कैसे, क्यों, ये जो इंट्रोगेटिव वर्ड है अगर किसी भी वाक्य के बीच में आए तो वह डब्ल्यू एच वर्ड के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट होगा, जिसका स्ट्रक्चर है पहले वाई, व्हाट, हाउ, व्हेन, जो भी है उसके अकॉर्डिंग हम वहाँ पे यूज करेंगे एंड देन उसके तुरंत बाद हम क्या यूज करेंगे, डिड का यूज करेंगे एंड देन फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ओके, सो कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। क्या तुमने मुझे गाली नहीं दी, ई लगा हुआ है, दैट मीन्स ये past tense में है और सिंपल past tense में है और इसमें जो है ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। क्या तुमने गाली नहीं दी, तो क्या, तो यहाँ इंट्रोगेटिव है तो यहाँ पे डिड पहले आएगा, तो डिड तुमने, तो you, did you not, right, did you not abuse me, right. So यहाँ पे आप देखें तो यहाँ पे क्या आएगा, डिड, उसके बाद सब्जेक्ट आ जाएगा, डिड सब्जेक्ट, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, या फिर अगर निगेटिव है तो यहाँ पे नॉट आ जाएगा, देन फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आ जाएगा, तो डिड यू, फिर निगेटिव है तो नॉट आ गया, फिर गाली देना का क्या हो जाएगा, एब्यूज, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगेगा क्योंकि डिड लग गया यहाँ पे, तो एब्यूज, उसके बाद object me, did you not abuse me, क्या तुमने मुझे गाली नहीं दी। ओके, उन्होंने क्या नहीं कहा, उन्होंने क्या नहीं कहा, so how you will translate. तो यहाँ पे आप देखेंगे कि डब्ल्यू एच वर्ड जो इंट्रोगेटिव वर्ड है वो सेंटेंस के बीच में है, तो दैट मीन्स इसका ट्रांसलेशन इसके अकॉर्डिंग होगा, डब्ल्यू एच क्यू के अकॉर्डिंग होगा। जैसे कि क्या, क्या है यहाँ पे, क्या का इंग्लिश क्या हो जाएगा, व्हाट, व्हाट के तुरंत बाद क्या हो जाएगा, डिड, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर नॉट, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए क्या है, व्हाट, क्या आ जाएगा, व्हाट, उसके बाद सब्जेक्ट क्या आ जाएगा, व्हाट के बाद तुरंत बाद डिड आ जाएगा, तो व्हाट डिड उन्होंने, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, दे, उसके बाद सब्जेक्ट आ जाएगा दे एंड देन फिर नॉट, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म से, तो what did they not say, What did they not say. तो यहाँ पे देखिए, अ, जो डिफरेंस है interrogative and W H question में वो डायरेक्ट दिख रहा है। यहाँ भी क्या है, यहाँ भी क्या है, ये क्या सिर्फ स्टार्टिंग में है तो इसलिए हेल्पिंग वर्ब से बन गया, और यहाँ पे क्या सेंटेंस के बीच में है तो इसलिए डब्ल्यू एच वर्ड का यूज किया गया। ओके, सो ऐसे बन गया, राइट। अब सिंपल Past Tense के कुछ क्वेश्चन, क्या वे गाँव में रहने लगे थे, राइट। सो क्या वे गाँव में रहने लगे थे, so, so did they, right, so did, did, did they, interrogative sentence है ये, राइट। सो यहाँ पे देखिए डिड दे, तो क्या है, तो डिड आ गया, and they began to live in a village, क्या वे गाँव में रहने लगे थे, थे है था, थी, थे, आ, ई, ए, राइट, ये लगा रहेगा तो सिंपल Past Tense में है, तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस है ये। तो डिड क्योंकि स्टार्टिंग में है क्या, तो डिड दे, डिड दे, उसके बाद यहाँ पे क्या आ जाएगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो रह, रहना, रहने लगना, तो, अ, उसमें क्या हो जाएगा, बिगेन, राइट, किसी चीज़ का स्टार्ट करना, शुरुआत करना, मतलब उसका क्या होता है इंग्लिश, बिगेन, राइट। तो बिगेन, अ, टू लीव है ना, इन ए विलेज। ओके, अ, उसने तुम्हें पीटना, पीटना क्यों शुरू किया, राइट। तो पीटना शुरू क्यों किया, तो यहाँ पे देखिए डब्ल्यू एच वर्ड क्या है, क्यों, बीच में आया है, तो क्यों का क्या हो जाएगा, वाई, वाई के तुरंत बाद क्या आ जाएगा, did, right. So why did, तो उसने, तो उसने ही, right, why did he began, शुरू किया पीटना, टू बीट यू, राइट, तुम लाइक यू नो उसने तुम्हें पीटना क्यों शुरू किया, शुरू किया ये क्या है, वर्ब, मैन वर्ब है, तो why did he began to beat you. Okay, next, so क्या वह रोने नहीं लगी, क्या वह रोने नहीं लगी, ये देखिए इंट्रोगेटिव है, डब्ल्यू एच वाला नहीं है क्योंकि ये स्टार्टिंग में है, तो यहाँ पे डिड क्या लगेगा, डिड सी है ना, वह रोने लगी, did she not begin to weep, वे क्यों भागने लगे, ये फिर इंट्रोगेटिव डब्ल्यू एच वाला आ गया कि वे क्यों भागने लगे, तो why, why did they run, why did they begin to flee, flee away, right. So वे क्यों भागने लगे, राइट, तो वे क्यों भागने लगे, तो यहाँ पे, अ, जो है भागने लगे मतलब भागना स्टार्ट किया, राइट, तो मेन वर्ब है वो शुरू करना, तो यहाँ पे क्या है, why did they begin, right, why did they begin to flee away.
ओके, सो नेक्स्ट यहाँ पे आप देखेंगे पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो यहाँ पे पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को कैसे पहचानेंगे? अगर किसी भी वाक्य के अंत में, किसी भी सेंटेंस के अंत में अगर रहा था, रही थी, रहे थे, रही थी लगा हुआ है या दिख रहा है, तो इसका मतलब है वह सेंटेंस पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में है और उसका ट्रांसलेशन अगर करना है तो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का जो स्ट्रक्चर है, जो फार्मूला है, उसके अकॉर्डिंग हम उसको ट्रांसलेट करेंगे, राइट। तो उसका स्ट्रक्चर क्या है वो हम देख लेते हैं। सो, उसका स्ट्रक्चर है, सब्जेक्ट पहले लिखेंगे, देन फिर हेल्पिंग वर्ब वाज और वेयर, राइट। तो आपको पता है वाज कब यूज होता है और वेयर कब यूज होता है। वाज जो है सिंगुलर नंबर के साथ यूज होता है और वेयर जो है प्लूरल नंबर के साथ यूज होता है और यू के साथ यूज होता है। जैसे आई वाज नॉट ईटिंग, मैं नहीं खा रहा था, right. So we were not eating, हम नहीं खा रहे थे, right. So he was not eating, वह नहीं खा रहा था, right. They were not eating, so वे लोग नहीं खा रहे थे। You were not eating, you के साथ हमेशा वेयर लगता है सिंगुलर प्लूरल दोनों केस में। सो, यहाँ पे आप देखेंगे एग्जाम्पल कुछ, मैं खा रहा था, तो क्या हो जाएगा, मैं पहले यहाँ सब्जेक्ट आ जाएगा, देन फिर वॉच या वेयर, तो यहाँ पे था है तो वॉज हो जाएगा, फिर आई वाज ईटिंग, वर्ब का, वर्ब का यहाँ पे क्या है, फोर्थ फॉर्म, राइट। यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट वॉज वेयर, फिर नॉट, वर्ब का fourth form and rest of subject. तो ये आसान है, आई वॉज ईटिंग। दूसरा है तुम हंस नहीं रहे थे, तो यू वॉज, है ना, you was not laughing, you were, sorry, you were not laughing, you के साथ हमेशा वेयर यूज होता है, तो you were not laughing, subject फिर वॉज या वेयर, यहाँ पे वेयर हो गया, फिर नॉट लाफिंग का वी फोर। ओके, सो हम नहीं खेल रहे थे, हम नहीं खेल रहे थे, तो इसमें देखिए क्या है, वी है, वी के साथ क्या आ जाएगा, वेयर आ जाएगा, फिर नॉट आ जाएगा, फिर वर्ब जो है यहाँ फोर्थ फॉर्म खेलना का प्लेइंग हो जाएगा। जैसे वी वेयर नॉट प्लेइंग, हम नहीं खेल रहे थे। नेक्स्ट, राम अपने भाई को पीट रहा था, राम अपने भाई को पीट रहा था, तो राम, राम वाज, क्योंकि सिंगुलर नंबर है, तो Ram was beating his brother, right. तो Ram was beating his brother, तो राम हो गया सब लाइक हेल्पिंग वर्ब, फिर वी फोर एंड देन फिर rest of sentence. So next देखिए, अगर हम देखें तो निगेटिव सेंटेंस, निगेटिव सेंटेंस सो, यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट, फिर वॉज वेयर, फिर नॉट, फिर वर्ब का fourth form and then rest of sentence. जैसे आ, मैं नहीं खा रहा था, तो सिर्फ नॉट लगाना है, दैट्स इट, राइट। तो सेम वही स्ट्रक्चर रहेगा, सिर्फ नॉट लगा देना है हेल्पिंग वर्ब के बाद और मेन वर्ब के पहले। तो यहाँ पे देखिए क्या है, आई, उसके बाद वॉज, उसके बाद not eating, right, very simple, I was not eating. दूसरा, पक्षी चहक नहीं रहे थे, पक्षी नहीं चहक रहे थे। सो यहाँ पे द बर्ड्स वेयर, तो पक्षी एक से ज़्यादा पक्षी नहीं चहक रहे थे, तो थे मतलब एक से ज़्यादा की बात हो रही है। तो यहाँ पे the bird were not twittering, right, twittering. So चहकना का क्रिपिंग भी हम लिख सकते हैं, क्रिपिंग, एंड देन फिर ट्विटरिंग भी हम बोल सकते हैं। The bird were not twittering, right. So चहकना का ट्विटरिंग या क्रिपिंग। ओके, सो नेक्स्ट, वे कुछ नहीं कर रहे थे, they were not doing anything. So they were not, they were not doing anything, वे कुछ नहीं कर रहे थे या फिर they were doing nothing. Okay, so next, अब पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का जो निगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, तो इसमें वॉज वेयर पहले आ जाएगा एंड देन फिर सब्जेक्ट आ जाएगा, देन फिर नॉट, फिर वी का fourth fourth form and then rest of sentence. जैसे यहाँ पे आप देखेंगे, क्या मैं हंस रहा था, तो वॉज वेयर बाहर आ जाएगा, तो यहाँ मैं है तो वॉज आ जाएगा, तो was I laughing, was I laughing. Okay, so next, क्या आप सो नहीं रहे थे, क्या आप सो नहीं रहे थे। So how you will translate it, तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, तो यहाँ पे थे है तो वेयर आ जाएगा पहले, were you not sleeping, right, तो were you not sleeping. Okay, so next, क्या राम पढ़ रहा था, क्या राम पढ़ रहा था। सो, यहाँ पे था है, तो वाज राम स्टडिंग या रीडिंग, वाज राम रीडिंग। क्या वे खाना बना रहे थे, क्या वे खाना बना रहे थे। So how you will like you translate it, तो यहाँ पे देखिए क्या है, आ, क्या वे खाना बना रहे थे। सो, uh, यहाँ पे क्या आ जाएगा, थे है तो वे, तो क्या हो जाएगा, were they cooking, were they cooking food, खाना बनाना, सो बनाना का कुकिंग फूड, तो were they cooking food. Next, so इसमें क्या है, ये डब्ल्यू एच क्वेश्चंस हैं, तो डब्ल्यू एच क्वेश्चंस में क्या है कि यू नो इंट्रोगेटिव वर्ड जो है, क्या, कब, कैसे, क्यों, कहाँ, तो ये सेंटेंस के बीच में आते हैं और इसको ट्रांसलेट करने के लिए उस पार्टिकुलर इंट्रोगेटिव वर्ड को, जैसे कब, क्या, क्यों, इसका इंग्लिश आपको लिखना पड़ता है स्टार्ट में और उसके साथ तुरंत बाद जो है हेल्पिंग वर्ब का यूज करना होता है। जैसे यहाँ पे हम देखेंगे, जैसे इसका स्ट्रक्चर क्या है, यहाँ पे interrogative word, helping word, then फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट, फिर वर्ब का फोर्थ फॉर्म। तो यहाँ पे आप देखेंगे सो क्या राम क्या कर रहा था, तो यहाँ पे देखिए इंट्रोगेटिव वर्ड जो है सेंटेंस के बीच में है। सो यहाँ पे क्या आ जाएगा, व्हाट, क्या का इंग्लिश क्या होता है, व्हाट, तो व्हाट पहले आ जाएगा एंड देन फिर हेल्पिंग वर्ब, यहाँ पे था है तो था का इंग्लिश क्या हो जाएगा, वॉज हो जाएगा। तो व्हाट वॉज, उसके बाद सब्जेक्ट आ जाएगा राम, उसके बाद कर रहा, करना का क्या हो जाएगा, डूइंग। तो what was Ram doing, what was Ram doing. So okay, so what was Ram doing, so यहाँ पे राम क्या कर रहा था। नेक्स्ट, तुम स्कूल क्यों नहीं जा रहे थे, तुम स्कूल क्यों नहीं जा रहे थे। So how you will translate it, तुम स्कूल क्यों नहीं जा रहे थे। ओके, सो यहाँ पे आप देखेंगे तुम स्कूल क्यों नहीं जा रहे थे, तो यहाँ पे क्यों है तो वाई, वाई यू है ना, तो वाई के तुरंत बाद हेल्पिंग वर्ब चाहिए, तो यू के साथ क्या लगेगा, वेयर लगेगा। तो why were you not going to school, तो why were you not going to school. Okay, so यहाँ पे इंट्रोगेटिव वर्ड जो है सिंबल देना था, यहाँ पे मिसिंग है। तुम वहाँ कब जा रहे थे, तुम वहाँ कब जा रहे थे, तो ये भी डब्ल्यू एच वर्ड है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, तो कहाँ, वहाँ, तुम वहाँ कब जा रहे थे, तो when were, when were, right. So when were, subject क्या आ जाएगा, तुम आ जाएगा यू, एंड uh, कब जा रहे थे, तो when were you going there, right, when were you going there. Sita क्या नहीं कर रही थी, सीता क्या नहीं कर रही थी। सो, इसमें क्या है, क्या का इंग्लिश क्या हो जाएगा, व्हाट, एंड इसके बाद था हो जाएगा helping verb, what was Sita, right, not doing. Okay, so what was Sita not doing, right. What का इंग्लिश आ गया, व्हाट के साथ हेल्पिंग वर्ब वाज आ गया, फिर सब्जेक्ट सीता आ गया, फिर नॉट आ गया, फिर डूइंग आ गया। तो what was Sita not doing. Okay, so next, okay, so यहाँ पे देखेंगे पास्ट परफेक्ट टेंस, राइट। तो पास्ट परफेक्ट टेंस भी सिंपल है। सो, इसका जो है आइडेंटिफिकेशन कैसे, कैसे हम इसको पहचानेंगे, तो इसका एक्चुअली यूज जो होता है यहाँ पे I had, right, I had eaten, तो पहले सब्जेक्ट आ जाता है, फिर यू नो पास्ट में कोई काम हो चुका होता है, राइट। तो इसका हम डायरेक्ट एग्जाम्पल से देखते हैं। तो इसमें देखिए ये जो स्ट्रक्चर है, सब्जेक्ट, उसके बाद हैड, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म। इसमें हैज हैव का कोई पंगा नहीं है, सिर्फ हैड ही यूज होगा, वर्ब का थर्ड फॉर्म एंड देन फिर रेस्ट ऑफ सेंटेंस। तो इसमें क्या होता है, दो कार्य होता है, ठीक है। तो इसमें इस तरह के जो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के होते हैं, तो इसमें क्या होता है, कोई भी वर्क एक साथ दो, जैसे कि आ, कोई भी वर्क हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका होता है और दूसरा काम उसी के साथ प्रेजेंट से रिलेटेड होता है, राइट। जब एग्जाम्पल हम देखेंगे तो यहाँ पे लिखा गया है, एक कार दूसरे कार से बहुत पहले पूर्ण रूप से समाप्त हो गया होता है, बट जो पहला जो समाप्त होने वाला कार्य के लिए जो पोस्ट बाद की जो क्रिया होती है, लाइक यू नो पहला जो वर्क है वो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो गया एंड दूसरा जो वर्क है वो प्रेजेंट से रिलेटेड है। कुछ एग्जाम्पल हम देखते हैं इसमें, डॉक्टर के पहुंचने से पहले मरीज की मौत हो चुकी थी। तो इसमें जो है दो एक्टिविटी है, एक जो है डॉक्टर की एक्टिविटी है, डॉक्टर वहाँ पे पहुँचने वाला है, और दूसरा जो है वो पेशेंट की जो है एक्टिविटी है। तो यहाँ पे एक बार तो पेशेंट यू नो मर चुका है एंड दूसरा डॉक्टर पहुँच रहा है। तो एक वर्क जो है पेशेंट का मरने का वो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है और दूसरा जो है वो प्रेजेंट से रिलेटेड है। तो इसको हम कैसे ट्रांसलेट करेंगे, राइट। सो इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, इसमें होता है जैसे कि इसका जो है जो कि पहले हंड्रेड परसेंट वर्क कंप्लीट हो चुका है उसका ट्रांसलेशन हम कैसे करेंगे, उसका ट्रांसलेशन present past perfect tense के अकॉर्डिंग करेंगे। तो यहाँ पे क्या है, पास्ट परफेक्ट टेंस क्या है, the patient had died, right. तो पेशेंट सब्जेक्ट हो गया, फिर हैड हो गया, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म मरना का डाइड, बिफोर द डॉक्टर रीच। तो इसमें जो है जो प्रेजेंट से रिलेटेड है, जो बाद में काम हुआ, राइट, जो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है हंड्रेड परसेंट, उसके बाद काम हुआ आ, कोई भी, तो उसका हम ट्रांसलेशन पास्ट इंडेफिनिट टेंस, जिसको हम सिंपल पास्ट टेंस कहते हैं, उसके अकॉर्डिंग होगा द डॉक्टर रीच्ड। तो इसमें क्या होता है, subject and V two, right. So अभी कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं इसमें। पुलिस के आने से पहले चोर भाग चुका था। तो क्या हो गया यहाँ पे, चोर भाग चुका था, राइट। तो ये काम जो है भागने का वो हंड्रेड परसेंट पास्ट में कंप्लीट हो चुका है, उसका कोई रिलेशन नहीं है पास्ट से, बट उसके बाद पुलिस पहुंची है तो उसका रिलेशन है, राइट। तो इसमें जो हंड्रेड परसेंट पहले काम हो चुका है उसका ट्रांसलेशन जो है पास्ट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग होगा, और जो उसके बाद काम हुआ है उसका जो है ट्रांसलेशन पास्ट इंडेफिनिट टेंस के अकॉर्डिंग होगा। जैसे यहाँ पे क्या होगा, आप देखेंगे the thief had fled away, right, चोर भाग चुका था, राइट। कब, उसके like before the police came, right, police के आने से पहले चोर भाग चुका था। तो चोर के भागने का काम हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका, उसके बाद पुलिस आई, तो बिफोर द पुलिस कैंप, तो यहाँ पुलिस कैंप तो मतलब V two, right. So next देखिए यहाँ पे, मेरे स्टेशन पहुँचने से पहले ट्रेन खुल चुकी थी। तो मैं जब पहुँचा उसके पहले ही ट्रेन खुल चुकी थी। दैट मीन्स जो 100% काम कंप्लीट हुआ है वो किसका हुआ है, ट्रेन का। ट्रेन स्टार्ट हो गई, खुल गई, राइट, बट उसके बाद में आया, तो जो बाद में आया उसका ट्रांसलेशन जो है, बाद में जो वर्क हुआ उसका ट्रांसलेशन कैसे होगा, पास्ट इंडेफिनिट टेंस के अकॉर्डिंग होगा, subject and V two use होगा। बाकी जो 100% काम हो चुका है उसका ट्रांसलेशन हम कैसे करेंगे, उसका ट्रांसलेशन पास्ट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग करेंगे। तो यहाँ पे ट्रेन खुल चुकी है तो train had started, right, so train had, the train had started, right. उसके बाद ये हो गया, and then before I arrived, है ना, आई वी टू हो जाएगा अराइव का, पहुँचने से पहले, I arrived at the station, okay. So ये वाला जो है यहाँ तक हिस्सा, ये जो है पास्ट परफेक्ट टेंस, और यहाँ से हिस्सा इधर का past indefinite tense, okay. So मेरे घंटी पहुँच, मैं, मैं घंटी बजने से पहले ही स्कूल पहुँच चुका था, ठीक है। तो स्कूल पहुँच चुका था, उसके बाद घंटी बजी तो स्कूल पहुँच चुका था। मेरे घंटी, अ, मैं, मैं घंटी बजने से पहले, राइट, स्कूल पहुँच चुका था। तो घंटी जब बजा तब, नहीं, जब मैं स्कूल पहुँचा उसके बाद घंटी बजी, है ना, घंटी बजने से पहले स्कूल पहुँचा, तो पहुँचने का काम पहले हो चुका था। तो I, I had reached to school, right, before the bell ring का क्या होगा, rang, before the bell rang, okay. So I had reached school before the bell rang, ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस, ये past perfect tense, okay. So इस तरह जो है इसका ट्रांसलेशन होता है। इसका इंट्रोगेटिव देख लेते हैं। क्या उसने अपना काम पहले ही पूरा कर लिया था, राइट, क्या उसने अपना काम पहले ही कंप्लीट कर लिया था, राइट, काम कंप्लीट किया या नहीं किया, ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। तो यहाँ पे direct had he already completed his task, right. So अगर इसमें इंट्रोगेटिव नहीं लगाएँ तो उसने अपना काम पहले ही कंप्लीट कर लिया था, तो he had already completed his task, right. So इसको सिर्फ, अ, हैड को बाहर कर देंगे तो इंट्रोगेटिव बन जाएगा, ओके। सो इसमें जो है, अ, पास्ट इंडेफिनिट टेंस का कोई भी लेना देना नहीं है, डायरेक्ट जो है ये पास्ट परफेक्ट टेंस में है। क्या आपने पहले कश्मीर, क्या आप पहले कश्मीर नहीं गए थे, राइट। तो मतलब ये पूछा जा रहा था हम पहले कश्मीर गए थे, राइट। तो मतलब past tense में ये काम, कश्मीर जाने का काम मैं कर चुका था, तो आई हैड, राइट, यहाँ पे आई नहीं होगा, क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा, यू हैड, राइट। तो, अ, कौन, टू कश्मीर, राइट। सो यहाँ पे क्या है, you, uh, you had gone to, या like you had visited to Kashmir. So यहाँ पे क्या है, इंट्रोगेटिव है तो हैड बाहर आ जाएगा, हैड यू नॉट, निगेटिव भी है, had you not visited Kashmir before, right. So had you not visited Kashmir before. मेरे स्टेशन पहुँचने से पहले ट्रेन खुल चुकी थी, the train had started, train had not started before I reach the station.
राइट। मैं ताजमहल पहले नहीं देखा था। सो यहाँ पे I had not seen the Taj Mahal before. Okay, so यहाँ पे इंट्रोगेटिव सेंटेंस में डब्ल्यू एच क्वेश्चंस, मेरे आने से पहले वह क्यों चला गया, राइट। इस तरह की क्वेश्चंस आप फेस करते हो डेली लाइफ में। सो, अगर आप इसको ट्रांसलेट करोगे तो इसमें एक टाइम के लिए आप क्या कीजिए, एक टाइम के लिए आप इसको इंट्रोगेटिव से अफर्मेटिव कीजिए, क्यों हटा दीजिए, मेरे आने से पहले वह चला गया था। तो how you will translate it, तो मेरे आने से पहले वह चला गया था, तो वह चला गया था, तो दैट मीन्स ये इसका ट्रांसलेशन पास्ट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग होगा। वह चला गया था मेरे आने से पहले, तो मेरे आने से पहले वह चला गया था, तो इसका ट्रांसलेशन पास्ट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे ही हैड गॉन, राइट, वह जा चुका था, ही हैड गॉन मेरे आने से भी पहले, before I came, right, before I came he had gone, वह जा चुका था, he had gone before I came. तो अब यहाँ पे इसको इंट्रोगेटिव बनाना है तो क्या हो जाएगा, why had, right, why had he gone, वह क्यों चला गया मेरे आने से पहले, उसको वेट करना चाहिए था मेरा। So why had he gone before I came. दूसरा, आपने पहले ही अपना काम, अ, कैसे पूरा कर लिया, राइट, आपने एक टाइम लिमिट से पहले अपना काम पूरा कैसे कर लिया, राइट। सो आपने पहले ही अपना काम पूरा कैसे कर लिया, तो अपना काम पूरा कर लिया, तो यहाँ पे अपना काम जो है वो पास्ट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग होगा। तो यहाँ पे एक तरह का how had you already completed your work, तो यहाँ पे एक ही सेंटेंस है, आप, आपने अपना काम पहले ही कंप्लीट कैसे कर लिया, right. So how had you already completed your work और योर टास्क, ठीक है। नेक्स्ट, सूरज उगने से पहले वह कहाँ गई थी, राइट, सूरज उगने से पहले वह कहाँ गई थी, तो सूरज उगने का काम बाद में हुआ, तो इसका ट्रांसलेशन जो है सिंपल पास्ट, अ, पास्ट टेंस के अकॉर्डिंग होगा, बट, अ, वह कहाँ गई थी, तो दैट मीन्स उसका ट्रांसलेशन पास्ट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग होगा। तो वह कहाँ गई थी, तो where, where had she gone, okay, before sunrise rose, right. तो where had she gone before the sun rose, rise rose risen, right. So यहाँ पे नेक्स्ट, आपने स्कूल जाने से पहले क्या किया था, आपने स्कूल जाने से पहले क्या किया था, ओके। सो इसको हम क्या करेंगे, आपने स्कूल जाने से पहले क्या किया था, तो स्कूल बाद में गए, उसके पहले आपने क्या किया, राइट। तो पहले क्या किया उसका ट्रांसलेशन कैसे होगा, पास्ट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग होगा। तो आपने पहले क्या किया, ठीक है, तो क्या किया, what had you done, right, what had you done before, uh, before, यहाँ देखिए what had you done before you went to school, तो you went to school V two होगा, you went before, right. So next, अब है यहाँ पे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। अगर कोई भी डाउट रह जाए पास्ट परफेक्ट टेंस में या रेस्ट ऑफ प्रीवियस जो भी हमने कराया है, तो प्लीज़ आप जो है राइट करें, आप मुझे लिखें तो मैं उस पर यू नो लाइव सेशन में फिर से रिवाइज कर दूंगा, या फिर मैं आपको डाउट किसी भी तरह से मैं आपको करूंगा। मेरे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। There is, uh, you know, link, uh, LinkedIn, Instagram, Facebook, uh, uh, और, uh, Telegram, link in the description box. आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जो है, uh, सभी का लिंक लेके आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भी तरह का, uh, स्टडी से रिलेटेड, करियर से रिलेटेड या जॉब से रिलेटेड, रीडिंग मटेरियल, कुछ भी करियर काउंसलिंग से related, if you have like any kind of doubt, so you can ask me any time, so I will response you max 24 hour, right. So अब हम देखते हैं past perfect tense. Okay, so past perfect continuous tense, तो इसमें जो है आइडेंटिफिकेशन, इसमें जब हम एग्जाम्पल देखेंगे तो आपको क्लियरली समझ में आएगा। जैसे मैं दो वर्षों से पढ़ रहा था, राइट। सो मैं दो वर्षों से पढ़ रहा था, तो ये जो है वर्क पास्ट में कंटिन्यू हो रहा था, राइट। सो जैसे कि, अ, दो वर्षों से पढ़ रहा था, तो इसमें देखेंगे सब्जेक्ट हैड बीन, फिर नॉट, फिर वी का वर्ब का fourth form and rest of sentence. जैसे कुछ एग्जाम्पल देखें, मैं दौड़ रहा था, है ना। अगर इसको हम करें तो ये और you know past continuous tense की तरह ही ये सिमिलर होता है, बट जब टाइम लाइन लगता है, एक टाइम से कंटिन्यूसली होते आ रहा है, तो उसको हम ट्रांसलेट करेंगे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस के अकॉर्डिंग। जैसे दो वर्षों से, सुबह से, मॉर्निंग से एक टाइम लिमिट लगा हुआ है, तो उसमें हम past perfect continuous tense use करते हैं। बट अगर ये नहीं लगा है तो हम उसको ट्रांसलेट पास्ट कंटिन्यूस टेंस के अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। ओके, से जैसे मैं दौड़ रहा था तो I was running, you, you can write as well, right. So यहाँ पे देखिए I had been running, okay, so इसके अकॉर्डिंग अगर हम करें तो ठीक है। सो वह मैं 2005 से काम कर रहा था, ओके, यहाँ टाइम लाइन लगा हुआ है, तो इसको 100% आप जो है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस के ही अकॉर्डिंग ट्रांसलेट कीजिएगा, अदरवाइज आपका गलत हो जाएगा। ओके, सो यहाँ पे देखिए क्या है, so I had been working, I यहाँ पे क्या है, आई सब्जेक्ट हैड बीन, फिर नॉट अगर है तो निगेटिव है तो फिर working V four and then rest of sentence. तो आई हैड बीन वर्किंग 2005, तो 2005 क्या है, एक फिक्स टाइम लाइन है, तो इसके साथ सिंस लगेगा, ठीक है। तो I had been working since 2005, तो यहाँ पे मैं दो वर्षों से पढ़ रहा था, तो आई हैड बीन रीडिंग और स्टडिंग, राइट, फॉर 2 ईयर्स। यहाँ पे फॉर लगेगा, दो साल, कौन सा दो साल, इसलिए ये टाइम फिक्स नहीं है, तो यहाँ पे क्या यूज होगा, दो साल के लिए फॉर यूज होगा। ओके, सो नेक्स्ट, मैं सुबह से नहीं खेल रहा था, मैं सुबह से नहीं खेल रहा था। दैट मीन्स यहाँ पे सुबह से नहीं खेल रहा था तो I had not been, right, I had been, right. यहाँ पे देखिए, so I had not been, okay, यहाँ बिन बाद, बाद में आएगा, जो स्ट्रक्चर है यहाँ जो है बिन बाद में आएगा, पहले नॉट आएगा। I had not been, okay, sorry यहाँ पे टाइपिंग एरर है। So I had not been playing since morning, okay, तो यहाँ पे मॉर्निंग एक टाइम फिक्स है, दैट्स वाई। सो यहाँ पे देखिए, अ, क्या है, इंट्रोगेटिव, ओके, तो यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट, ओके, तो यहाँ पे क्या है, हैड, इंट्रोगेटिव में हैड, फिर, फिर से तुरंत, अ, जो है यहाँ पे सब्जेक्ट आ जाएगा एंड, अ, फिर नॉट आ जाएगा, बिन आ जाएगा। एग्जाम्पल देख लेते हैं। फिर यहाँ पे W H question, what, why, how, when, had, not, been, फिर वी फोर। ओके, सो इसमें देखेंगे क्या आप 2004 से पढ़ा रहे थे, ये क्या है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। तो यहाँ पे अगर क्या बीच में आ जाता तो वो क्या हो जाता, डब्ल्यू एच क्वेश्चंस, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग होता है। तो क्या आप 2000, अगर आप इसको इंट्रोगेटिव नहीं रखें एक सेकंड के लिए, तो अगर आप ऐसे सपोज करें कि आप 2004 से पढ़ा रहे थे, तो क्या होगा, you had been teaching, you had been teaching since 2004। तो यहाँ पे क्या करना है, यू हैड बीन है तो हैड को बाहर कर दें तो इंट्रोगेटिव हो जाएगा, had you been teaching since 2004। Okay, had जो बाहर आ गया क्योंकि इंट्रोगेटिव है, had you been teaching since 2004। तो वहीं पे वह सुबह से क्या लिख रहा था, वह सुबह से क्या लिख रहा था, तो ये देखिए इंट्रोगेटिव में इंट्रोगेटिव वर्ड बीच में है, तो मतलब ये डब्ल्यू एच क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट होगा। तो यहाँ पे क्या का इंग्लिश क्या हो जाएगा, व्हाट, व्हाट एंड फिर क्या हो जाएगा, हैड हो जाएगा, व्हाट एंड फिर यहाँ पे हैड, फिर नॉट, फिर बिन, राइट। सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, व्हाट, वाई, हाउ, इन चारों पांचों में से कोई एक वर्ड, यहाँ पे क्या है तो व्हाट आ जाएगा। सो व्हाट, उसके बाद हैड नॉट बीन, ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, व्हाट हैड, उसके बाद क्या आ जाएगा, तुरंत सब्जेक्ट आ जाएगा, राइट। तो यहाँ पे subject is the missing, okay, so यहाँ पे सब्जेक्ट आ जाएगा, तो व्हाट हैड सी, तो वह है what she, what had she been writing since the morning. तो ये स्ट्रक्चर क्या है यहाँ पे, डब्ल्यू एच वर्ड, फिर हैड आ जाएगा, फिर सब्जेक्ट हो जाएगा, फिर नॉट आएगा, फिर बिन आएगा, फिर वर्ब का फोर्थ फॉर्म आएगा, फिर रेस्ट ऑफ सेंटेंस आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, इंट्रोगेटिव वर्ड बीच में है तो व्हाट आ गया, डब्ल्यू एच क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट होगा, फिर हैड आ जाएगा, फिर सब्जेक्ट सी है, फिर बिन है, फिर वी फोर वर्ब का चौथा फॉर्म, फिर राइटिंग आ गया यहाँ पे, फिर सिंस द मॉर्निंग। ओके, रवि दो साल से कहाँ रह रहा था, रवि दो साल से कहाँ रह रहा था, तो ये भी डब्ल्यू एच क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट होगा क्योंकि कहाँ जो है सेंटेंस के बीच में आ गया है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वेयर, वेयर के तुरंत बाद हैड आ जाएगा एंड देन फिर उसके बाद सब्जेक्ट आएगा, तो रवि आ जाएगा, तो वेयर हैड रवि, राइट, तो कहाँ रह रहा था, तो रहना का क्या हो गया, स्टेइंग या living, living for two years, where had Ravi been, sorry यहाँ पे been, been living for two years. Okay, आप कब से यहाँ ऐसा कर रहे थे, आप कब से, तो यहाँ पे when, when had you, when had you been doing like this, doing this, so since when had you been doing this. तो यहाँ पे सिंस इसलिए लगा क्योंकि अगर आपसे पूछा जाए आप यहाँ से कब रह रहे थे, राइट, सो आप यहाँ कब से रह रहे थे, तो आप बताएंगे कि यू नो पाँच साल से, या फिर सुबह से, या फिर नौ बजे से, या मंडे से, या एक टाइम लाइन देंगे कि दस तारीख पाँच तारीख से। तो यहाँ पे टाइम लाइन आप बताओगे, एक एग्जैक्ट टाइम बताओगे, तो इसलिए यहाँ पे सिंस व्हेन या फिर फॉर व्हेन, राइट। तो यहाँ पे फॉर और सिंस दोनों लग सकता है क्योंकि आप, आप बोलोगे कि दो घंटे से या फिर दस बजे से या फिर दस बजे से टाइम फिक्स होगा तो सिंस होगा, अगर टाइम फिक्स नहीं है तो फॉर होगा, राइट। तो when you know when had you been doing this, right, तो सिंस स्टार्टिंग में लग जाएगा क्योंकि ये टाइम लाइन, ये आप ध्यान रखिएगा। इस तरह के अगर सेंटेंस आपको दिखे तो फॉर और सिंस स्टार्टिंग में ही यूज कीजिएगा। ओके, सो आप कब से ऐसा कर रहे थे, तो सिंस व्हेन, है ना, since when had you been doing this, since when you had been, since when had you been doing this. Next, आप 1985 से स्कूल क्यों नहीं जा रहे थे, तो क्यों नहीं जा रहे थे, तो why had you, right, not been, not been going to school since 1985, why had you not been going to school since 1985। आसान है, आ, आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपका हो जाएगा ये डाउट्स क्लियर, और प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब लाइव सेशन में टेंस करवा रहा था, बहुत सारे प्रैक्टिस करवाए मैंने आपको क्वेश्चंस। प्रीवियस लेक्चर आप देख सकते हैं, अराउंड सिक्सटी के आसपास का लेक्चर होगा, आप अटेंड कीजिएगा फिर से, और मैं करवाऊंगा भी। तो सीता आपको सुबह से क्यों परेशान कर रही थी, तो क्यों परेशान कर रही थी, तो ये भी इंट्रो डब्ल्यू एच क्वेश्चन के अकॉर्डिंग होगा। तो वाई, वाई हैड सीता, निगेटिव नहीं है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, why had Sita been you know disturbing since morning, disturbing you since morning, disturbing और vexing you since morning, why had Sita vexing you since morning. अब future tense, right. So past tense में अगर कोई डाउट होगा तो आप डेफिनेटली पूछिएगा, राइट। तो मोस्टली जब आप कम्युनिकेट करते हैं, ठीक है, जब आप इंटरव्यू देते हैं तो आपको लाइक बीपीओ सेक्टर में या फिर किसी और सेक्टर में तो पूछ लेता है कि पास्ट की कल आपने क्या किया, राइट, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो past tense बहुत इंपॉर्टेंट होता है और डेली कम्युनिकेशंस के लिए present tense and future tense, right, and जो है past tense, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। बट मोस्टली अगर बीपीओ सेक्टर में जाते हो तो वहाँ पे past tense रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, आपसे पूछा जाता है कि पास्ट में आपने क्या किया, कल का रूटीन बताओ, ये सारी चीज़ें। तो past tense भी इतना ही इंपॉर्टेंट है, बट डेली लाइफ में फ्यूचर एंड प्रेजेंट पे ही फोकस रहता है। तो ये सारे कन्वर्सेशन कैसे होता है ये सारा कुछ डिफरेंट क्लास में बताऊंगा, राइट, किस पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए। बट ओवरऑल आज हम जो है टेंस कंप्लीट करने वाले हैं, राइट, एक ही क्लास में। So simple like you know future tense, future tense जो भी एक्टिविटी, जो भी वर्क, जो भी कार्य, uh, जो भी यू नो वर्क हम फ्यूचर में सोच रहे हैं, फ्यूचर में होने वाला है, जो हमने प्लान किया है, तो इसको हम future tense कहेंगे। Future tense के चार टाइप्स होते हैं, जैसे कि पास्ट एंड Present tense में था। तो पहला है सिंपल future tense या फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, ओके, तो इसको जो कहें आप। उसके बाद फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस या future progressive tense, okay. Third part है इसका फ्यूचर परफेक्ट टेंस और फोर्थ पार्ट है इसका वो है फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो ये चार पार्ट्स हैं एज यूजुअल, जैसा कि प्रेजेंट और पास्ट में था। तो इसका पहला जो है पार्ट यहाँ पे आप देखेंगे simple future tense, okay. Simple future tense जो है इसका कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे कि कोई भी सेंटेंस सिंपल future tense में है या नहीं है। अगर किसी भी वाक्य में के अंत में का, की, के अगर इस तरह का आपको दिखे तो उस सेंटेंस को सिंपल future tense के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट करेंगे, राइट। तो इसका स्ट्रक्चर क्या होता है ये हम देख लेते हैं। तो इसमें भी थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन है, जैसा कि सिंपल लाइक जिसमें कि Present tense में था तो उसमें do, does, V one, V five, इसमें भी है शैल, विल, ये सारी चीज़ें। तो हम देखते हैं। तो यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट पहले लिखेंगे, देन फिर शैल या विल लिखेंगे, फिर नॉट लिखेंगे, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे, फिर यहाँ पे हम रेस्ट ऑफ सेंटेंस। जैसे अब यहाँ पे पूछेगा शैल कब लगेगा, विल कब लगेगा, तो यहाँ पे आप देखिएगा थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ विल लगेगा, यहाँ पे एंड ओके सो आई और वी के साथ शैल लगेगा और second person and third person के साथ विल लगेगा एंड फ़र्स्ट पर्सन के साथ शैल लगेगा। फ़र्स्ट पर्सन में क्या आता है? आई और शैल, आई आई और विल, आई और वी के साथ शैल लगेगा, ठीक है। फ़र्स्ट पर्सन में आता है आई और वी, इन दोनों के साथ शैल लगेगा, बाकी सभी के साथ विल लगेगा। ओके, कॉन्सेप्ट क्लियर। एग्जाम्पल देखते हैं। मैं जाऊंगा, तो मैं क्या है? मैं है फ़र्स्ट पर्सन सिंगुलर नंबर, तो मैं के साथ ये शैल लगेगा, आई शैल गो। विल नहीं लगाइएगा, क्यों नहीं लगाइएगा वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। और सभी लोग क्या करते हैं, आई के साथ विल लगा देते हैं, यू के साथ you know shall लगा देते हैं। तो क्यों लगाते हैं, किस कंडीशन में लगाना चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए। सो, आज हम क्लियर करेंगे इस बात को। तो जैसे मैं जाऊंगा तो आई, आई क्या है, फ़र्स्ट पर्सन सिंगुलर नंबर है, तो इसीलिए आई और वी ये दो वर्ड जो हैं इसके साथ शैल का यूज होगा, बाकी सभी के साथ नॉर्मल केस में विल का यूज होता है। Okay, so I will go, right. तो यहाँ पे सब्जेक्ट, फिर शैल या विल, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो ओके, नेक्स्ट, मैं कल दिल्ली जाऊंगा। ओके, गा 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 है तो मतलब सिंपल future tense. तो मैं कल दिल्ली जाऊंगा, सो आई शैल, तो आई लगेगा यहाँ पे, I shall go Delhi tomorrow. Okay, so तुम कुछ नहीं करोगे ये, तो यहाँ पे तुम, तो यू विल नॉट, यू के साथ क्या लगेगा, विल, फिर नॉट डू एनीथिंग. राम परीक्षा में शामिल नहीं होगा, तो राम विल, राम के साथ क्या लगेगा, विल लगेगा, Ram will not attend, will not attend the exam, right. Ram will not attend the exam. Next, so यहाँ पे इंट्रोगेटिव में क्या होगा, शैल विल, फिर के इंट्रोगेटिव में शैल विल बाहर आ जाएगा, फिर सब्जेक्ट आ जाएगा, फिर नॉट आ जाएगा, फिर वर्ब का first form and rest of sentence. तो क्या हम गाना गाएंगे, क्या हम गाना गाएंगे। ओके, सो तो इसमें देखिए क्या आ जाएगा, शैल विल बाहर आ जाएगा, तो हम है, तो हम के साथ क्या लगेगा, हम का इंग्लिश क्या होता है, वी होता है, तो वी के आ, साथ क्या लगता है, शैल लगता है, तो शैल इसमें बाहर आ जाएगा। ओके, सो शैल इसमें बाहर आ जाएगा, तो shall, shall we, right, subject, फिर नॉट और फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो नॉट तो यहाँ पे है नहीं, तो क्या हो जाएगा, shall we sing a song, shall we verb का फर्स्ट फॉर्म ए सॉन्ग। दूसरा, क्या आप अंग्रेजी पढ़ेंगे, क्या आप अंग्रेजी पढ़ेंगे। सो यहाँ पे शैल बाहर आ जाएगा या विल बाहर आ जाएगा, तो आप है, तो आपके साथ क्या लगता है, यू, यू के साथ विल लगेगा, तो will you, read English, right, will you read और स्टडी English. सो क्या राम नहीं खेलेगा, तो क्या राम नहीं खेलेगा, तो राम है थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर, इसके साथ भी विल लगेगा। Will Ram not play, will Ram not play. क्या राम, क्या मैं रात को खाना पकाऊँगा, पकाऊं, तो क्या मैं रात को खाना पकाऊं, तो मैं है तो सेल लगेगा, तो shall I, right, shall I cook, right, shall I cook dinner, shall I cook dinner, क्या मैं रात का खाना पकाऊं, राइट, डिनर रात का खाना। सो, यहाँ पे देखेंगे डब्ल्यू एच क्वेश्चंस इंट्रोगेटिव, तो इसमें क्या है, आ, जैसे इसमें देखिए कुछ, आ, राम पढ़ाई कैसे करेगा, तो यहाँ पे जो है डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव वर्ड जो है क्या, कब, कैसे, कहाँ, क्यों, तो ये अगर बीच में आए तो इंट्रोगेटिव डब्ल्यू एच इसका, डब्ल्यू एच क्यू के अकॉर्डिंग जो है इसका ट्रांसलेशन होगा। तो राम पढ़ाई कैसे करेगा, ठीक है, तो कैसे करेगा, तो यहाँ पे क्या है डब्ल्यू एच, तो कैसे का क्या होगा हाउ, राइट, उसके बाद सेल या विल होगा, देन फिर सब्जेक्ट होगा, देन फिर नॉट अगर है तो नॉट होगा, देन वर्ब का first form and rest of sentence. तो यहाँ पे क्या है कैसे, तो कैसे का क्या हो जाएगा हाउ, हाउ के तुरंत बाद क्या हो जाएगा सेल या विल, सेल होगा या विल होगा, तो राम है थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर तो विल होगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हाउ विल राम सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब का first form, how will Ram study, how will Ram study. Next है यहाँ पे राम इस साल परीक्षा क्यों नहीं दे, नहीं देंगे, तो यहाँ पे देखिए इंट्रोगेटिव वर्ड है तो क्यों का क्या हो जाएगा वाई, ठीक है, तो वाई और राम है तो विल हो जाएगा, तो वाई विल राम, उसके बाद सब्जेक्ट हो गया, उसके बाद नॉट आएगा, तो यहाँ पे not, why will Ram not attend the exam this year, why will Ram not appear, है ना, अपीयर मतलब परीक्षा में शामिल होना, appear the exam this year, okay. So सरकार गरीबों के लिए क्या करेगी, तो ये भी यहाँ पे क्या है, आ, क्या करेगी, तो व्हाट, है, उसके बाद सरकार गरीबों के लिए तो विल हो जाएगा, राइट, तो why will government, right, why will government करेगी, do for, do for poor, why will government do for poor. तुम मेरे पास क्यों नहीं आओगे, तुम मेरे पास क्यों नहीं आओगे, so how you will translate, तो क्यों, तो क्यों का क्या हो जाएगा वाई, ओके। सो उसके बाद सॉरी ये कंटिन्यूअस टेंस में आ गया, ओके, सो तुम मेरे पास क्यों नहीं आओगे, तो वाई, राइट, सो यहाँ पे वाई तुम है तो विल आ जाएगा, why will you not, right, come to me, right, why will you not come to me. Okay, so यहाँ पे दूसरा देखिए अब क्या है, फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस। तो इसमें क्या है, ता रहा रहेगा, ती रहेगी, ते रहेंगे, तो इसमें क्या हो जाएगा, बी यूज होगा, राइट। स्ट्रक्चर देख लेते हैं, सब्जेक्ट प्लस शैल या will plus be plus not plus V four plus rest of sentence, ठीक है। तो यहाँ पे शैल और विल के साथ बी लगेगा एंड नॉट फिर वी फोर। तो I shall not be eating, we shall not be eating, right, इस तरह के एग्जाम्पल देख लेते हैं। सीता गाना गा रही होगी, राइट। फ्यूचर में ये काम जो है, जैसे कि मैं, अ, फ्यूचर में, अ, लाइव क्लास अटेंड करता रहूँगा, तो फ्यूचर में वह काम मैं रेगुलरली करूँगा, राइट। ऐसा नहीं कि एक बार करके छोड़ दिया, ये करूँगा, मैं फ्यूचर में वह काम कंटिन्यूसली करता रहूँगा। सपोज कीजिए मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको, मैं, अ, रेगुलर क्लास फ्यूचर में लूँगा, तो मतलब डेली क्लास होगा, वो कंटिन्यूसली काम होता रहेगा फ्यूचर में। तो इस तरह के सेंटेंस के साथ जो है विल, अ, सेल और बी के, अ, विल के साथ बी यूज होगा। जैसे सीता गाना गा रही होगी, तो सीता के साथ क्या लगेगा, विल बी होगा, right. Sita will be singing a song. आप कोई किताब नहीं पढ़ रहे होंगे, तो यू विल नॉट बी ना, not be reading any book, a book. लड़के कक्षा में शोर नहीं मचा रहे होंगे, तो लड़के the boys will not, the boys will not making a noise in the will be, right. यहाँ क्या होगा, will be, the boys will not, will, will be not, right, will not be या will not be making a noise in the class. उस समय मैं काम नहीं कर रहा हूँगा, so at that time I shall not be working, at that time I shall not be working, उस समय मैं काम नहीं करता रहूँगा। तो उस समय यहाँ से हटा दीजिए कुछ टाइम के लिए, तो मैं काम नहीं कर रहा हूँगा, so I shall not be working at that time. अब इंट्रोगेटिव, इंट्रोगेटिव में शैल और विल बाहर आ जाएगा एंड फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट बी एंड देन फिर वी फोर। सो यहाँ पे इंट्रोगेटिव, अ, जो क्वेश्चन वाले वर्ड हैं, अ, जो डब्ल्यू एच क्वेश्चंस वाले, तो डब्ल्यू एच जो वर्ड है, व्हाट, व्हेन, वाई, हाउ, ये सब आएगा। देन फिर उसके जस्ट बाद शैल या विल, फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट बी, फिर वी फोर। तो एग्जाम्पल देखते हैं, वह, क्या वह बैठे होंगे, राइट, क्या वह बैठे होंगे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या एक मिनट के लिए हटा दीजिए, तो वह बैठे होंगे, तो क्या हो जाएगा, वह का ही के साथ विल लगेगा, he will be, he will be sitting. Okay, तो यहाँ पे ही विल बी सिटिंग हो गया। अगर इंट्रोगेटिव बनाना है तो विल को बाहर कर देंगे, तो will he be sitting, will he be sitting. Next, क्या आप नहीं पढ़ रहे होंगे, राइट, तो सेम है, तो यहाँ पे आप नहीं पढ़ रहे होंगे, you will not be studying, तो विल बाहर आ जाएगा, will you not be studying, will you not be reading और स्टडिंग। वे क्यों खेल रहे होंगे, तो यहाँ पे देखिए क्यों बीच में आ गया, तो ये डब्ल्यू एच क्वेश्चन के अकॉर्डिंग होगा। तो क्यों का क्या हो जाएगा, वाई, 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 वाई के साथ यहाँ पे वे है, तो वे के साथ दिल विल लग जाएगा, तो why will, right, why will they, why will they playing, why will they be playing, right, why will they be playing. अब यहाँ पे देखिए फ्यूचर परफेक्ट टेंस, चुकूँगा, चुकेंगे, चुका रहूँगा, चुकी रहेंगी, तो इसमें हैव लगेगा, ठीक है, सेल और विल के साथ हैव लगेगा, बी यहाँ पे नहीं लगेगा। कंटिन्यूस, फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस में ही सिर्फ बी लगता है। स्ट्रक्चर क्या है, सेल, सब्जेक्ट सेल या will plus have plus V three, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुम अपना पाठ सीख चुके, सीख चुकोगे, राइट, मैं अपना काम वह काम कर चुका होऊँगा, लाइक फ्यूचर में जो मैंने प्लान किया है वो मैं हंड्रेड परसेंट अचीव कर लूँगा। सो यू विल, यू के साथ क्या लगेगा, विल लगेगा, you will have, right, learn your lesson, you will have learn your lesson. तो subject will have and V three and object. So doctor के आने से पहले रोगी मर चुकेगा, तो डॉक्टर के आने से पहले, तो यहाँ पे क्या है, मर चुकेगा, तो the patient, the patient will, will have died before doctor come, the patient will have died before the doctor, doctor come, before the doctor comes. Okay, यहाँ के क्या लगाना है, यहाँ पे प्रेजेंट जो है इंडेफिनिट टेंस। ओके, सो पूजा करने से पहले वह स्नान कर चुकेगा, so he will have taken bath before he worships. Okay, so he will have taken bath, तो यहाँ पे देखिए he will have taken bath, वह स्नान कर चुकेगा फ्यूचर में, राइट। सो मुझे नहीं जाना होगा, मुझे नहीं जाना होगा, so I shall have not gone, I shall have not gone, future में मुझे नहीं जाना होगा। तो यहाँ पे देखिए क्या है, इंट्रोगेटिव में क्या है, सेल और विल बाहर आ जाएगा and rest as it is रहेगा, right. Why shall I not have taken eaten.
राइट। सो और इंट्रोगेटिव में जो है डब्ल्यू एच वर्ड बाहर आ जाएँगे, फिर उसके जस्ट बाद सेल या विल होगा, सेल या विल होगा यहाँ पे, एंड देन फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट, फिर हैव और फिर यहाँ पे वी थ्री। ओके, सो यहाँ पे देखेंगे उसने क्या किया होगा, उसने क्या किया होगा, तो ये इंट्रोगेटिव डब्ल्यू एच वर्ड है इसमें। तो यहाँ पे क्या होगा, what will he have done, what will, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर हैव डन। ओके, वह क्या वह तब तक नहीं सो चुकेगा। सो विल, विल यहाँ will, will he not have slept by then, तब तक, बाय देन उस समय तक, राइट, बाय देन। सो मेरे आने से पहले वह सो चुकेगा, वह सो चुकेगा। सो वाई, वह क्यों सो चुकेगा, ये है यहाँ पे। तो why will he have slept before I come. So next यहाँ पे uh, क्या है, present perfect continuous tense. So इसमें देखिए uh, इसका ज़्यादा यूज़ नहीं है और परफेक्ट टेंस का भी ज़्यादा यूज नहीं है, but present perfect continuous tense में क्या है, subject shall will not have been use होता है, ठीक है, हैव बीन फिर वी फोर। सो जैसे कुछ एग्जाम्पल देखें तो मैं खाता हुआ रहूँगा, फ्यूचर में मैं आ, कोई भी काम करता रहूँगा, इसमें भी टाइम लाइन फिक्स होगा कि इतने टाइम से उतने टाइम से, क्योंकि इसको कंटिन्यूस टेंस में भी हम बना सकते हैं। I shall have been eating, मैं खाता रहूँगा, फ्यूचर में आई शैल हैव बीन, तो यहाँ पे हैव बीन। सो अगर परफेक्ट टेंस में हैव लगाना है और कंटिन्यूस में है तो बीन लगा दीजिए, वी फोर हो जाएगा, परफेक्ट टेंस में वी थ्री था। ओके, सो मैं देखिए यहाँ पे टाइम लाइन आ गया, मैं 1999 से आपका इंतजार करता रहूँगा, राइट, जैसे कि मैं 2023 से आपका इंतजार करता रहूँगा, आप ज़रूर आना, आप ज़रूर ये काम करना। तो यहाँ पे टाइम लाइन फिक्स है, तो इसको हम कैसे करेंगे, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट करेंगे। अदरवाइज अगर टाइम लाइन नहीं है तो फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस भी हम यूज कर सकते हैं। So I shall have been waiting of you, of you from 1990। और यहाँ पे देखिए जैसे कि मैंने बताया था जब टाइम फिक्स हो तो सिंस का यूज करना है, टाइम फिक्स नहीं हो तो फॉर का यूज करना है। जब future tense आएगा तो सिंस के बदले फ्रॉम का यूज करेंगे, और जब टाइम फिक्स नहीं रहेगा तो उसमें हम फॉर का यूज करेंगे। यहाँ पे 1999 है तो टाइम फिक्स है तो फ्रॉम यूज किया, सिंस की जगह पे फ्रॉम फ्यूचर में होता है। तो I shall have been waiting for you from 1999, वह 10 दिनों से यह काम करता करते रहेंगे।
तुम, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, you will have been, you will have been doing this work for 10 years. तो 10 डेज, यहाँ पे देखिए टाइम फिक्स नहीं है तो 10 डेज फॉर लग गया, यहाँ टाइम फिक्स है तो फ्रॉम हो गया, ये ध्यान रखिए। सीता टहलती हुई नहीं रहेगी, तो Sita will, Sita will have, uh, been not walking, Sita will not have been walking, यहाँ पे हैव ही यूज होगा, ठीक है। अ, तो सीता विल हैव, ऐसा नहीं कि हैज होगा, future tense में हैव ही यूज होगा। तो Sita will have not been walking, Sita will have not been walking, okay. So यहाँ पे उसके बाद, अ, इंट्रोगेटिव एंड डब्ल्यू एच क्वेश्चन वाले सेंटेंस हैं। तो यहाँ पे देखिएगा क्या है आपका सब्जेक्ट, अ, फिर शैल या विल, फिर नॉट, फिर हैव, फिर बीन, फिर वी फोर। इंट्रोगेटिव में जो है पहले सब्जेक्ट आ जाएगा, फिर विल आ जाएगा, आ, आ, फिर जो है शैल विल के बाद फिर सब्जेक्ट आ जाएगा, फिर नॉट, आ, फिर हैव बीन, राइट। तो यहाँ पे डब्ल्यू एच वर्ड में वाई, व्हाट ये आएगा पहले, उसके बाद तुरंत शैल या विल आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर नॉट आएगा, फिर हैव आएगा, फिर बीन आएगा, फिर वी फोर आएगा। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं। आ, क्या तुम वर्षों से पछताते नहीं रहोगे? तो यहाँ पे देखिए क्या है, तो इंट्रोगेटिव वर्ड जो है स्टार्टिंग में है, तो हेल्पिंग वर्ब यहाँ सेल और विल पहले आएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, विल, तुम के साथ जो है यू के साथ विल लगेगा, तो विल यू नॉट ना, नहीं है तो will you not have been repenting for years, पछताना का, आ, रिपी, रिपेंटिंग, राइट, रिपेंटिंग या, आ, रिग्रेटिंग, रिग्रेट मतलब पछताना, राइट, पछतावा करना, राइट। तो यहाँ पे क्या आएगा, will you not be, uh, regretting for 10 years, right. So यहाँ पे टाइमलाइन फिक्स है, तो वह 4 दिनों से तुम्हारा इंतजार क्यों नहीं करता रहेगा। तो यहाँ पे देखिए डब्ल्यू एच वाला हो गया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, why will he, why will he, right, uh, why will he have, uh, why will, why will he not have been, okay, why will have, why will he not have been waiting for you for 10 years. तो यहाँ पे देखिए वाई आ गया, वाई के तुरंत बाद हेल्पिंग वर्ब विल या सेल होगा तो विल हो गया, and he not, right, he not have been waiting for, uh, you for 10 years. वह वकील, क्या वह, क्या वकील 2 घंटे से बहस नहीं करता रहेगा? तो यहाँ पे क्या होगा, विल द प्लीडर या लॉयर या advocate, right, will the advocate not have been arguing, बहस करना का आर्गुइंग फॉर 2 इयर्स।
टू आवर्स, दो घंटे से वकील बहस नहीं करता रहेगा, राइट। सो अब नेक्स्ट इसमें देखते हैं हम, आ, क्या वह एक घंटे से पढ़ता रहेगा, तो यहाँ पे देखिए क्या आ जाएगा, विल बाहर आ जाएगा, will he, will he not have been studying for one hour, will he not have been studying for one hour. Okay, so so friends एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ इसमें। ओके, कहाँ पे विल लगेगा, कहाँ पे सेल लगेगा, एक यहाँ पे मैं बता देता हूँ। ओके, ये फ्यूचर हो गया एंड ओके, सो यहाँ पे हम सिंपल सा क्वेश्चन लेंगे। ओके, जैसे आ, जैसे कि हाँ ये मैं चारों लगा देता हूँ। मैं जाऊंगा, आई सेल गो, तो मैंने बताया आपको कि फर्स्ट पर्सन आई और वी के साथ सेल लगेगा। यहाँ पे अगर रहता कि मैं अवश्य जाऊंगा तो आई के जगह पे सेल की जगह पे विल आ जाता, आई विल गो, राइट। कब, जब भी कोई फ्यूचर में वर्क श्योरिटी से होगी, राइट, हंड्रेड परसेंट प्रोबेबिलिटी वो होने का, तो वहाँ पे आई के, आई के साथ अगर विल सेल लग रहा है तो विल हो जाएगा, यू के साथ विल लग रहा है तो सेल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आई विल गो, मैं अवश्य जाऊंगा, मैं ये हंड्रेड परसेंट करूँगा, तो आई विल गो, राइट। यहाँ पे जैसे तुम कुछ नहीं करोगे, तुम अवश्य कुछ भी नहीं करोगे, तो यू सेल हो जाएगा। तो अगर हंड्रेड परसेंट प्रोबेबिलिटी है किसी भी चीज़ का होने का, तो विल के जगह पे सेल, सेल के जगह पे विल आता है। तो इसलिए आप हमेशा आई के साथ विल मत लगाइए। अगर आई के साथ आप विल लगाते हो, दैट मीन्स अगर इंग्लिश का अच्छा ज्ञाता होगा, जान रहा है, तो दैट मीन्स वो हंड्रेड परसेंट जानेगा कि अगर आप आई विल लगा रहे हो दैट मीन्स वो काम आप हंड्रेड परसेंट करोगे, राइट। तो इस तरह जो है इसकी जो है विल और सेल का यूज होता है, राइट। सो फ्रेंड्स, आज मैंने फर्स्ट टाइम, राइट, सो ये मैं लाइक यू नो सितंबर से स्टार्ट किया है ये सेशन इंग्लिश का क्लास। तो फर्स्ट टाइम मैं एक ही स्लॉट में, एक ही सेशन में आ, मैं इतने लंबा क्लास में रिकॉर्ड किया हूँ। और आई डोंट नो कैसा है, आप लोग फीडबैक दीजिएगा। ऑलरेडी मैं पूरा टेंस करवा चुका हूँ लाइव क्लास में, आठ से दस का क्लास होता है। सात नवंबर से फिर से रेगुलर रहेगा, बहुत सारी चीज़ें ऐड ऑन करने वाला हूँ मैं। तो आप लोगों को अगर ये पसंद आया और कोई फीडबैक है, कुछ एरर्स हैं, तो डेफिनेटली आप फीडबैक दीजिए, डेफिनेटली आप लोग सजेशन दीजिए। तो to improve your spoken English, your grammar, your translation and your vocabulary, right, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आप रेगुलर क्लास अटेंड कीजिए, आप सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, राइट। सो लाइव सेशन में हम मीट uh, फिर से मिलते हैं आप लोगों से, meeting you in the live session. Thank you so much friends, thank you so much. Please share and subscribe. Will meet you soon. Okay, good luck. Thanks for watching this video. Thank you.